सतगुरुदेव की जय। सर्वसंगत से प्रार्थना है, सत्संग प्रारंभ हो रहा है, कृपया सत्संग स्थल पर शांतिपूर्वक विराजमान होकर के श्रद्धा से सत्संग सुने। परमेश्वर की प्यारी आत्माओं से पुनर्निवेदन है, सत्संग प्रारंभ हो रहा है, कृपया सत्संग स्थल पर शांतिपूर्वक विराजमान होकर के श्रद्धा से सत्संग सुने। सत साहिब।
पूर्ण परमात्मा पाप कर्म दंड को भी काट सकता है। अभी तक जिस भी संत व महापुरुष से मिले, उन्होंने यही बताया कि पाप कर्म फल भोगने से ही समाप्त होगा। वो प्रभु कौन है जो पाप कर्म को काट देता है? वो काल के बंधन से छुड़वा देता है। उसका क्या नाम है? पूजा की विधि क्या है? कृपया अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के अमृत वचन।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नेहा शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम आध्यात्मिक ज्ञान चर्चा। और आइए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की और जानते हैं विचार जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, Satlok Ashram बरवाला, जिला हिसार हरियाणा, बनाम हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग दिल्ली के विचार।
दर्शकों, आज हम बात करेंगे साधना टीवी चैनल के माध्यम से आदरणीय संत सतपाल जी महाराज जी से। तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले हम महाराज जी का स्वागत करते हैं। महाराज जी, आपका बहुत बहुत प्रणाम।
धन्यवाद धन्यवाद, नमस्कार।
अब हम जानना चाहेंगे कि आपके इष्ट देव कौन है?
हमारे इष्ट देव जो हैं, हमारे सदगुरु हैं, जिन्होंने हमको ज्ञान दिया और उन्हीं में हम श्रद्धा और निष्ठा रखते हैं।
महाराज जी, जैसे अभी हमने आपसे आपसे जानना चाहा था कि आपके इष्ट देव कौन है, तो आपने बताया कि हमारे इष्ट देव हमारे सतगुरु हैं। तो सतगुरु से आपका क्या तात्पर्य है, कृपया इस पर प्रकाश डालें।
सदगुरु हमारे हंस जी महाराज, हमारे जो सदगुरु जो हमारे ज्ञानी गुरु हैं। वैसे तो गुरु की परंपरा बड़ी अर्वाचीन परंपरा है, पर वो हमारे इष्ट देव।
अभी आपने सुने हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग दिल्ली के विचार। और आइए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, Satlok Ashram बरवाला, जिला हिसार हरियाणा के विचार।
महाराज जी, आप जी का इष्ट देव कौन है?
मुझ दास का जो इष्ट है, इष्ट देव है, वो परम अक्षर ब्रह्म है, जिसके पर्यायवाची शब्द परमेश्वर, सतपुरुष, अकाल मूर्त, शब्द स्वरूपी राम आदि उसी परम अक्षर ब्रह्म के उपमात्मक नाम है। उनका वास्तविक नाम कबीर देव है, KABIR SAHIB है, अल्लाह अकबर है। इसी परमेश्वर ने सर्व ब्रह्मांडों की उत्पत्ति की, सभी प्राणियों की। ये सर्व उत्पादक प्रभु है। सर्व उत्पादक का अर्थ होता है जिसने सभी आत्माओं का भी वो जनक है, सभी आत्माओं की उत्पत्ति उसी ने की, सभी ब्रह्मांडों की उत्पत्ति उसी ने की, और पांच तत्वों तथा तीन गुणों की उत्पत्ति भी उसी परमेश्वर परम अक्षर ब्रह्म ने की, कबीर देव ने की। और वही परमात्मा, वही परम अक्षर ब्रह्म जिसे हम संत भाषा में सतपुरुष कहते हैं, वो भारतवर्ष की इस पावन धरती पर सन तेरह सौ अठानवे संवत चौदह सौ पचपन ज्येष्ठ सुदी पूर्णमासी को सुबह ब्रह्म मुहूर्त में सतलोक से अपने निज स्थान से चलकर आकर एक शिशु रूप धारण करके कमल के फूल पर विराजमान हुए। वहां से उनको नीरू नीमा नाम के एक पति पत्नी थे, वो जुलाहा, जुलाहा जाति से थे, जुलाहा कर्म करते थे, वो निसंतान थे, उनको उठाकर घर ले गए। परमात्मा जुलाहों की कॉलोनी में रहने से, जुलाहा समुदाय में रहने से और बड़े होकर जुलाहे का कार्य करने से वो जुलाहा कहलाए। ये मुझ दास के इष्ट देव हैं।
अभी आपने सुने जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, SATLOK ASHRAM बरवाला, जिला हिसार, हरियाणा के विचार। और आइए अब जानते हैं हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग दिल्ली के विचार।
अब हम जानना चाहेंगे कि आपके इष्ट देव कौन है?
हमारे इष्ट देव जो हैं हमारे सदगुरु हैं, जिन्होंने हमको ज्ञान दिया और उन्हीं में हम श्रद्धा और निष्ठा रखते हैं।
अभी आपने सुने हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग दिल्ली के विचार। और आइए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, SATLOK ASHRAM बरवाला, जिला हिसार, हरियाणा के विचार।
महाराज जी, इष्ट देव और सतगुरुदेव एक ही हैं या इनका अस्तित्व भिन्न भिन्न है?
इष्ट देव पूज्य परमात्मा होते हैं और गुरुदेव उस परमेश्वर इष्ट का एक प्रतिनिधि होता है जो उस परमात्मा से मिलाने की विधि बताता है। जो संत अपने सतगुरु गुरु को ही इष्ट देव कहते हैं, उनको आध्यात्मिक ज्ञान कुछ भी नहीं है, वो आध्यात्मिक गुरु नहीं हो सकते। इस काल भगवान ने अपने नकली संतों के द्वारा, नकली महंतों के द्वारा, नकली झूठे इन आचार्य और शंकराचार्यों के द्वारा परमात्मा के यथार्थ मार्ग को लोप करवा रखे। इस दास को यह सेवा दी, इस सच्ची कहने की, परमात्मा के बच्चों तक यह सच्चाई पहुंचाने की, और दास उस पर परमात्मा की ही रजा से अग्रसर है और अंतिम श्वास तक इस सच्चाई को, परमात्मा के यथार्थ ज्ञान को ऐसे ही बोलता रहूंगा और परमात्मा के बच्चों तक ये संदेश पहुंचा के छोड़ूंगा। चाहे समय कितना ही लग जाए, ये समय आएगा। परमात्मा का साथ है, सदग्रंथ हमारे पास है। संत का जो शस्त्र है, संत का शस्त्र सदग्रंथ है, उसका ज्ञान होता है। तो KABIR SAHIB कहते हैं, और ज्ञान सब ज्ञानड़ी, और कबीर ज्ञान सो ज्ञान, और जैसे गोला तोब का अब करता चले मैदान। उन्हीं तत्व ज्ञानहीन संतों में से बहुत से संतों, आचार्यों, शंकराचार्यों के ज्ञान का और सदग्रंथों के ज्ञान से तुलना करके समाज के पास पहुंचा दिया दास ने। उन्हीं में से कुछ शेष रहते हैं, उनको भी आपके रूबरू कर रहा हूं। यथार्थ भक्ति मार्ग हीन प्राणियों में से एक हंसादेश नाम का एक पंथ है, जिसके अंदर करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु फंसे पड़े हैं।
और श्रद्धालु श्रद्धालु ही होते हैं, वो अपने भगवान पर ब्लाइंड फेथ करते हैं, अपने गुरु पर वो अंधविश्वास करते हैं। और श्रद्धालु का ये स्वभाव होना भी चाहिए, क्योंकि टीचर के वचनों पर स्टूडेंट ऑब्जेक्शन नहीं कर सकता, क्योंकि वो टीचर मान रहा है उसको, तो वो टीचर उस विद्यार्थी को यदि दो दूना छः पढ़ा रहा है तो वो बच्चा दो दूना छः ही पढ़ेगा। और दूसरा व्यक्ति कोई उसको कहने की चेष्टा करे घर पे कि आप गलत बोल रहे हो तो वो नहीं मानता। उसका स्वभाव है, वो विश्वास करता है अपने अध्यापक पर। अब इस स्वभाव का दुरुपयोग कर लिया इन नकली संतों ने, तत्व ज्ञानहीन संतों ने। इनको ना सदग्रंथों का ज्ञान, ना वेद और गीता और पुराणों का ज्ञान, और बन गए ये गुरु। गुरु बनना कोई बालकों का खेल नहीं है। एक अनमोल मनुष्य जीवन के साथ खिलवाड़ करना और उसका भार अपने सिर पे रखना, ये उस बहुत बड़ा अपराध है परमात्मा के विधान में। अब आपके रूबरू करते हैं हंसादेश नाम का एक पंथ है, उसके प्रवर्तक हैं श्री हंस राम सिंह, जिनको बाद में हंस जी महाराज कहा जाता था। हंस जी महाराज एक बहुत ही पुण्यकर्मी प्राणी थे, एक बड़े महात्मा थे। उनके दो पुत्र हुए, एक का नाम है श्री सतपाल जी महाराज और दूसरे का नाम है श्री प्रेम जी महाराज, जिसको बाल योगेश्वर भी कहते हैं और जिसका अधिक प्रचार अमेरिका के अंदर है और यहाँ भी बहुत सा है, यहाँ बहुत कम आता है। अब ये संत हैं, गुरु हैं, अध्यापक हैं और हमारा जो सिलेबस है, हम, हम विद्यार्थी हैं, आप जी विद्यार्थी हैं, और हमारा आध्यात्मिक जो पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, पवित्र श्रीमद् भगवत गीता, पवित्र चारों वेद और पवित्र पुराण।
और पवित्र कबीर वाणी, कबीर सागर, कबीर साखी, कबीर बीजक, ये मानव समाज का एक विधान है, एक सिलेबस है, यह अध्यात्म का विधान है। जो व्यक्ति अपने सदग्रंथों के विपरीत ज्ञान प्रदान करता है तो वो teacher out of syllabus study करा रहा है, आउट ऑफ सिलेबस टीचिंग कर रहा है, अपने पाठ्यक्रम से अलग पढ़ा रहा है। जैसे कोई अध्यापक पाठ्यक्रम के अतिरिक्त ज्ञान देता है तो वो टीचर ठीक नहीं, वो शत्रु है विद्यार्थियों का। तो ये कार्य वर्तमान के सभी संत महंत और आचार्य शंकराचार्य कर रहे हैं। ये दास बड़ी श्रद्धा से इन्हीं धर्म गुरुओं को तत्व ज्ञान युक्त मानकर इनसे प्राप्त ज्ञान के आधार से वही सर्व पूजाएं किया करता था। जिस दिन से ये तत्व ज्ञान की रोशनी हुई, आत्मा को एक धक्का लगा कि इतना अनमोल जीवन मनुष्य का, और ये हम भांग का भाड़े खो रहे थे, धार्मिकता का दावा करते हुए हम कोरा अज्ञान ग्रहण किए हुए थे। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय 16 के श्लोक 23-24 में कहा है कि शास्त्र विधि को त्याग कर जो मनमाना आचरण करते हैं उनको न तो सुख होता है, ना उनकी गति होती है, न ही उनको कोई सिद्धि प्राप्त होती है, अर्थात व्यर्थ, यूजलेस। फिर कहा है सोलहवें अध्याय के 24वें श्लोक में, इससे तेरे लिए अर्जुन सदग्रंथ ही प्रमाण है, उन्हीं को आधार मानकर अपने भक्ति कर्म को आगे बढ़ाना, कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में कौन से भक्ति कर्म करने चाहिए, कौन से ना करने चाहिए, उनके लिए सदग्रंथ ही प्रमाण है।
अभी आपने सुने जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, SATLOK ASHRM बरवाला, जिला हिसार, हरियाणा के विचार। और आइए अब जानते हैं हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग, दिल्ली के विचार।
जो दीक्षा आप देते हैं वो आपको अपने गुरु से मिली है या खुद से आप दीक्षा देते हैं अपने भक्तों को?
नहीं, वो हमारे सदगुरु से मिली, हमारी गुरु परंपरा में, संत परंपरा में गुरु से मिली।
महाराज जी, आप पूजा की विधि बताते हैं, श्रीमद् भागवत गीता में ये वर्णित है ये चीज़ क्या?
ये मैंने इसलिए आपको श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ कहा कि शास्त्रों के आधार पर, जो शास्त्रों में लिखा है उसके आधार पर सदगुरु ज्ञान देते हैं, शास्त्रों द्वारा प्रतिपादित।
इसलिए उनको श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ कहते हैं।
अभी आपने सुने हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग दिल्ली के विचार। और आइए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, SATLOK ASHRAM बरवाला, जिला हिसार, हरियाणा के विचार।
श्री सतपाल जी महाराज तथा श्री प्रेम रावत जी, जिसको बालयोगेश्वर जी कहते हैं, ये दोनों महाराज श्री हंस जी महाराज के पुत्र और उनके शिष्य हैं। ये कहते हैं कि जो दीक्षा हमारे पूज्य गुरुदेव श्री हंस जी महाराज दिया करते थे, वही दीक्षा हम अपने अनुयायियों को प्रदान कर रहे हैं। पुण्यात्माओं, जो इनके पूज्य गुरुदेव श्री हंस जी महाराज जो साधना स्वयं करते थे और जो दीक्षा देते थे, उससे उनको क्या मिला? चालीस वर्ष की साधना के उपरांत वो प्रेत बाधा से पीड़ित, देखिएगा प्रमाण, जो अब सतपाल जी महाराज और श्री प्रेम रावत जी जो उनके छोटे भाई हैं, जो वही साधना ये दे रहे हैं, तो इनके अनुयायियों की क्या दशा होगी। तो आप जी को इस हंस जी महाराज के द्वारा दिए गए ज्ञान की एक झलक और जो भक्ति वो किया करते थे और कराया करते थे, वो शास्त्र अनुकूल है या शास्त्र के विरुद्ध, और जो साधना वो किया करते थे उस भक्ति से उनको कितना लाभ या हानि हुई, तो उससे ये स्पष्ट हो जाएगा कि वो साधना उचित थी या अनुचित थी। ये आपके रूबरू करते हैं। ये एक पुस्तक है, देखिएगा, ये एक पुस्तक है अमृत के कलश, श्री हंस जी महाराज जीवन एवं दर्शन। संपादक हैं Chamanlal Tandon, M A M A M Ed, Delhi विश्वविद्यालय, डबल एम ए। और ये कहाँ से प्रकाशित है? प्रकाशक हैं मानव उत्थान सेवा समिति, प्रधान कार्यालय, दो बटा बारह पंजाबी बाग, नई दिल्ली से। मुद्रक एवं photo composing Rajeshwari photo setters private limited, दो बटा बारह पंजाबी बाग, नई दिल्ली से। इनके जन्म के विषय में थोड़ी सी बताते हैं, प्रश्न नंबर पचास पे। इनका जन्म गाड़ की सेड़िया पट्टी तलाई पौड़ी गढ़वाल में 8 नवंबर सन 1900 को सूर्यवंशी परिवार में हुआ। इनका जन्म का नाम हंस राम सिंह था। इनके पिता का नाम श्री रणजीत सिंह रावत था एवं दादाजी का नाम श्री हेमंत सिंह रावत था, जो देशवाल रावत के वंश के साधारण कृषक थे। इनकी माता का नाम श्रीमती कालंदी देवी था। कालंदी देवी बहुत ही धर्मपरायण एवं भक्त हृदय नारी थी। महादेव और पार्वती के प्रति उनकी दृढ़ आस्था एवं श्रद्धा थी। उनके मंदिर में सदा पूजन हेतु जाती थी। श्री महाराज जी बताया करते थे, श्री हंस, हंस जी महाराज बताया करते थे कि उनकी माँ उनको भी अपने साथ मंदिर ले जाती थी और वहां मैं महादेव और पार्वती को साक्षात खड़े देखता था। इस प्रकार बचपन से ही उनके अंदर भगवान दर्शन की तीव्र लगन पैदा हो गई थी। बाल्यकाल से ही वह एक विलक्षण बालक थे। हंसी की छींटा इनके मुख पर मंडल पर सदा गुलाब के फूल की तरह खिली रहती थी। आगे बताते हैं, प्रश्न नंबर इक्यावन पर पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर इक्यावन पर, बाल्यकाल से ही वे एक सिद्ध पुरुष थे, बचपन से ही सिद्ध पुरुष थे। अपने पूर्व जन्म की कमाई के कारण स्वतः ही ध्यान मग्न हो जाते थे और आपने अपने आप को ईश्वर प्रेम में खो बैठते थे। 1966 की गुरु, गुरु पूर्णिमा के अवसर पर अपने बचपन के बारे में बताते हुए श्री महाराज जी कहने लगे, 1966 में ही इनकी मृत्यु हो गई थी, उसी से एक महीने दो महीने पहले की ये बात है। अवसर पर अपने बचपन के बारे में बताते हुए श्री महाराज जी कहने लगे कि मुझे बचपन से ही बहुत लगन थी। मैं बिल्कुल छोटा 8 वर्ष का था तो कई बार मैंने भगवान के दर्शन किए और अक्सर मेरी समाधि लग जाती थी। जब मैं अपनी ताई जी से कहता था तो वो कहती थी कि ऐसा हो ही जाता होगा। मैं कई बार आंखें बंद करके भगवान को पकड़ता था, दिव्य प्रकाश देखता था और सोचता था कि औरों को मिले हैं तो मुझे क्यों नहीं मिलते। होते होते बात समाप्त हो गई। अब 53 पृष्ठ पर पढ़ते हैं।
आत्मज्ञान की खोज में महाराज जी हर धर्म संप्रदाय के लोगों से मिले, बातचीत करते थे और जो सबतः उनको आंतरिक अनुभव होते थे उनके बारे में पूछते थे। भिन्न भिन्न धर्म सिद्धांतों का अध्ययन भी इस काल में महाराज जी ने किया, लेकिन किसी ने भी उन्हें प्रत्यक्ष अनुभूति का आश्वासन नहीं दिया। केवल किताबी ज्ञान या शास्त्रीय मत को ही संत महात्मा उनके सामने रखते रहे। उन्हें आत्म संतुष्टि नहीं मिल सकी। उनके अंदर तो उस परम सत्ता के प्रत्यक्षीकरण की जिज्ञासा प्रबल हो चुकी थी। अधिकांश साधुओं को उन्होंने केवल दिखावे का साधु ही पाया। संयोगवश लाहौर में श्री महाराज जी की भेंट एक ऐसे संत पुरुष से हुई जिनसे दीक्षा प्राप्त कर उनके जीवन का पूर्ण रूपांतरण हो गया और वे गुरु महाराज जी की छत्र छाया में अध्यात्म के गूढ़ रहस्यों और तत्व ज्ञान को सहज में समझ गए। यह देखें, दिल्ली स्थित शक्ति नगर की कोठी में एक बार महाराज श्री प्रांगण में बैठे हुए थे। कुछ प्रेमी भी वहां पर दर्शन के लिए आए थे। महाराज जी प्रसन्न मुद्रा में थे। श्री महाराज जी अपने वचनों में अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते थे, केवल महान पुरुषों की वाणियों के आधार पर ही लोगों को समझाया करते थे। मैं पास ही बैठा हुआ था। मैंने कहा, महाराज जी आप दूसरे महान पुरुषों की वाणियों को सुनाते हैं, लेकिन आप अपने अनुभव को कभी नहीं सुनाते हो। हमारी तो इच्छा है कि आप अपने बारे में कुछ बताएं। महाराज जी हंस पड़े और कहने लगे, अरे अभी तो मैं दूसरों संतों की महिमा सुनाता हूँ जिनकी लोग पूजा करते हैं, और देखो फिर भी लोग विरोध करते हैं। अगर मैं अपने अनुभव रखने लगा तो न जाने दुनिया के लोग मंसूर संत की तरह मेरी खाल उतरवा देंगे। अब देखो, ये पुण्यात्मा थे। पूर्व जन्म की पुण्य कमाई से बचपन से ही इनके अंदर परमात्मा के पाने की लगन थी, समाधिस्थ हो जाते थे। भगवान शिव और पार्वती को साक्षात खड़ा देखा करते थे, जैसा ये बता रहे हैं। तो ये पूर्व जन्म के पुण्यकर्मी प्राणी थे। पूर्व जन्म के पुण्यकर्मी प्राणी ही परमात्मा की खोज में भटकते हैं, और यदि उनको सदगुरु नहीं मिलते तो उनका अंत बहुत बुरा होता है, जैसा श्री हंसराज जी का हुआ। अभी दिखाऊंगा आपको। आगे पढ़ रहे हैं हम इसी चम्मन पृष्ठ पर, हम चम्मन चम्मन पृष्ठ पर पढ़ते हुए आ रहे हैं, नीचे आ गए।
श्री महाराज जी सुनाने लगे कि मैं सत्य की खोज में इधर उधर बहुत भटका। बचपन से मुझे प्रकाश दिखाई देता था, अनहद सुनाई देता था, मैं समझता नहीं था ये सब क्यों होता है। आखिर मेरे भाग्य बहुत अच्छे थे, मुझे गुरु महाराज मिल गए। अब बचपन पर एक जगह ऐसे ही साधुओं का भंडारा था, मैं वहां गया। पहले मैं आर्य समाजी विचारों का था। मुझे यह विश्वास था कि ओम से ज्यादा कुछ नहीं है और गायत्री मंत्र पर मुझे विश्वास था। मैंने वहां उन महापुरुषों का सत्संग सुना। उनकी बातें कुछ अटपटी सी लगी। सत्संग सुनने के पश्चात मैंने कहा कि बताओ क्या बताते हो? बोले कि फला जगह आना, वह हमारा आश्रम है। मैं वहां पहुंचा, बारिश हो रही थी, कपड़े भीग गए थे, बारिश में भीगता हुआ गया था। महात्मा जी मुझे देखते ही हंस पड़े। उन्होंने कहा कि कल आना, कल बताऊंगा। मैंने एक बड़ा भारी दृष्टांत प्रस्तुत किया। अब हम आगे चलेंगे, अपने मतलब का पढ़ेंगे। सत्तावन पर आ जाते हैं। सत्तावन पृष्ठ पर हम पढ़ रहे हैं अमृत के कलश पुस्तक। अगले दिन मैं कितनी मुश्किल से पहुंचा, यह एक लंबी कहानी है। वर्षा हो रही थी, रास्ते में नदी पड़ती थी। नदी को पार करके मैं रास्ता भूल गया, लेकिन ढूंढते ढूंढते आश्रम तक पहुंचा तो गुरुजी ने कहा आ गए। भीग गया था, फिर और वस्त्र पहने मैंने। तब उन्होंने एक प्रेमी से कहा कि कमरे में कुछ बिछा दो। फिर मुझे वहां ले गए और आसन पर बैठाया। उन्होंने मुझसे कहा कि हम तुझको जो बात बताएंगे वह अगर सच्ची हुई तो किसी को न बताना, और सच्ची बात हम तुमको बताएंगे तो तन मन धन तुम हमको देना। और तीसरी बात यह है कि दो क्रियाएं एकांत में करना, दो क्रियाएं हर्ष में करना। मैंने सोचा कि अगर बात झूठी होगी तो फिर मैं इनका भांडा फोड़ दूंगा, अगर सच्ची होगी तो फिर जरूर जानना चाहिए। कहा कि सच्चे दिल से कहो। मैंने कहा हाँ। अब हम उनसठ पर आ गए। अमृत, अमृत के कलश पर पुस्तक है इनकी। कहा हाँ सच्चे दिल से कह रहा हूँ। फिर उन्होंने उपदेश दिया और क्रियाएं समझाई। वैसे तो छोटेपन से मेरी समाधि लगती थी, सुरती चढ़ती थी और एकांत में बैठता था तो अनहद सुनाई देता था। उस वक्त जब उन्होंने बात बताई तो खूब प्रकाश दिखाई दिया और अनहद भी सुनाई दिया, जाप भी किया और मन भी टिका। तीसरे दिन मैं नहा धोकर खूब साफ कपड़े पहनकर एकांत कोठड़ी में बैठ गया।
और मैंने ये प्रण किया कि अगर भगवान है तो मुझे दर्शन देगा, नहीं तो मैं नासवान हूं तो नष्ट हो जाऊंगा। कोई बात नहीं, अगर अमर भी हूं तो किसी योनि में भी जाऊंगा तो आगे परमात्मा का नाम कभी नहीं लूंगा। ऐसा करके सुमन किया तो झट लाइट आने लगी और एकदम सुरती चढ़ गई, मेरी समाधि लग गई। भगवान मेरे सामने खड़े थे। गुरु महाराज जी की लीला का क्या वर्णन करूं, यानी उसके सामने ये इनके गुरु महाराज आ खड़े हुए। अब भी कई दफे साक्षात दर्शन देते हैं, लेकिन यह सब के करने की बात नहीं है, क्योंकि गुरु महाराज ने कहा था कि यह तेरे पूर्व जन्म की, आह, ये, ये हम साठ पाएंगे कि तेरे पूर्व जन्म की कमाई है, और कहा कि तुमने करोड़ों व्यक्तियों को ज्ञान देना है। अपने आत्माओं दास जो बार बार कहता आ रहा है, ये प्रमाणित हो रही है कि ये पूर्व जन्म के पुण्यकर्मी प्राणी थे, साधक थे। ये भी स्पष्ट कर रहे हैं इनके गुरुजी कि ये तुझे होगा है, अंदर प्रकाश दिख गया, तेरी समाधि लगी, क्योंकि तू तेरे पूर्व जन्म की कमाई है और ये और किसी को नहीं हो सकेगी। जब एक क्रिया को सभी कर रहे हैं तो सभी को होनी चाहिए, एक को क्यों हुई, औरों को क्यों ना हो? तो ये बड़ा एक झंझट है, काल का जाल है। और अब इसको समझना है अच्छी तरह से, अपने आप को बचाना है हम सब ने। ये पुण्यकर्मी प्राणी थे, पिछले पुण्यकर्म इसके बहुत ज्यादा भक्ति थी। जैसे इन्वर्टर की बैटरी चार्ज होती है, आगे चाहे चार्जर लगाओ चाहे ना लगाओ उसमें, फिर भी उससे बहुत कुछ लाइट जगती है, पंखे भी चलते हैं। और जब चार्जर के अभाव से उसकी पूर्व की अक्षमता समाप्त हो जाती है, एक ही दम सब सुविधाएं बंद हो जाती हैं। और यही दशा इस हंस जी महाराज के साथ हुई, अभी प्रमाणित करते हैं। अब ये आर्य समाज के विचारों से प्रभावित था और ओम नाम का जाप करता था। एक ऐसा अनाड़ी संत मिल गया इस पुण्यात्मा को, उसने वो ओम नाम भी छुड़वा दिया। आंख कान बंद करके एकांत स्थान में ये डले डोण फैला दिया। ये हठ योग किसी संत ने कराया नहीं, किसी सदग्रंथ में प्रमाण नहीं। गीता जी के अध्याय नंबर तीन के श्लोक नंबर चार पाँच छह सात आठ में स्पष्ट किया हुआ है कि अर्जुन एकांत स्थान पर बैठ के साधना करेगा, तेरा निर्वाह कैसे होगा? तो ऐसे कर्म तो ढोंगी लोग करते हैं, पाखंडी। ये देखिएगा, ये श्रीमद् भगवत गीता जयदयाल गोविंद का इसके अनुवादक हैं, गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। अध्याय नंबर तीन का ये है अध्याय नंबर तीन।
और श्लोक नंबर हम चार से पढ़ेंगे। मनुष्य ने तो कर्मों का आरंभ किए बिना निष्कर्मता को यानी योग निष्ठा को प्राप्त हो सकता है, और न कर्मों के केवल त्याग मात्र से सिद्धि यानी सांख्य निष्ठा को प्राप्त हो सकता है। पांचवा, निसंदेह कोई भी मनुष्य किसी काल में क्षण मात्र भी बिना कर्म किए नहीं रह सकता, क्योंकि सारा मनुष्य समुदाय प्रकृति जन गुणों द्वारा परवश कर्म करने के लिए बाध्य किया जाता है। आह। अब आगे देखो छठा श्लोक। अब ये छठा श्लोक है, छठा श्लोक पांचवा हमने पढ़ लिया। जो मूढ़ बुद्धि मनुष्य यानी मूर्ख समस्त इंद्रियों को हठपूर्वक ऊपर से रोककर मन से इंद्रियों के विषयों का चिंतन करता रहता है, वह मिथ्याचारी दम्भी यानी पाखंडी कहा जाता है। सातवें में कहा है कि किंतु हे अर्जुन, जो पुरुष मन से इंद्रियों को वश में करके अनासक्त हुआ, समस्त इंद्रियों द्वारा कर्म योग का आचरण करता हुआ, यानी काम करते करते, उठते बैठते, चलते फिरते करता है, वही श्रेष्ठ है। तो आठवां क्या लिखा है, अध्याय तीन का आठवां श्लोक, तू शास्त्र विहित कर्तव्य कर्म कर, जो सदग्रंथों में प्रमाण है वो कर्म कर, उसके अनुसार साधना कर, करने योग्य कर्म कर, क्योंकि कर्म न करने की अपेक्षा कर्म करना ही श्रेष्ठ है, तथा कर्म न करने से तेरा शरीर निर्वाह भी तो नहीं सिद्ध होगा। अब इससे क्या सिद्ध हो गया कि सदग्रंथों में जो प्रमाणित साधना है उस साधना को तू कर। वो साधना क्या है, कौन सी है, कहाँ प्रमाण है? जैसे श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर तेरह में गीता ज्ञानदाता कहता है, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारण माम अनुसमरण यह प्रयाति तजन देहम स याति परमाम गति। मुझ ब्रह्म का एक ओम अक्षर है, नथिंग एल्स, बस यही है। उच्चारण करता हुआ जो व्यक्ति शरीर त्याग कर जाता है, यानी इसका स्मरण करता हुआ, उच्चारण करके स्मरण करता हुआ जो व्यक्ति शरीर त्याग कर जाता है, स याति परमाम गतिम, वो ओम मंत्र से मिलने वाली परम गति को प्राप्त होता है। गीता जी में इसके अतिरिक्त कोई मंत्र नहीं है इस ब्रह्म की साधना का। फिर इसमें दो परमात्माओं का विशेष रोल है, एक ये गीता ज्ञानदाता, एक परम अक्षर ब्रह्म।
गीता ज्ञान दाता श्री कृष्ण जी में प्रवेश करके बोल रहा है, ये ब्रह्म है। श्री कृष्ण जी के अंदर बोल रहा है, ये ब्रह्म है, सरपुरुष है, इसको ज्योत स्वरूपी निरंजन काल भी कहा है कबीर परमेश्वर ने। और ये स्वयं भी गीता जी अध्याय नंबर ग्यारह के श्लोक नंबर बत्तीस में कहता है कि अर्जुन मैं काल हूं, अप्रवर्त हुआ हूं, सबको खाने के लिए आया हूं, इन सब का नाश कर दूंगा, तो ना युद्ध करेगा तो भी मैं इनको मार डालूंगा। ये काल है, श्री कृष्ण जी में प्रवेश करके ये गीता जी का ज्ञान बोल रहा है। और ये कह रहा है कि ये ओम मंत्र मेरा है, मुझ ब्रह्म का, और इसका जाप करने से ही वो परम गति होगी जो ओम मंत्र से होनी है। ओम मंत्र से कहा जाएगा व्यक्ति? ब्रह्मलोक में जाएगा। और ब्रह्मलोक पर्यंत भी पुनरावृत्ति के अंदर वहां गए हुए प्राणी भी वापस आते हैं, उनका भी जन्म मृत्यु सदा रहता है। आठवें अध्याय के सोलहवें श्लोक में गीता जी में स्पष्ट किया है। और गीता ज्ञानदाता गीता अध्याय नंबर दो के श्लोक नंबर बारह में, गीता अध्याय नंबर चार के श्लोक नंबर पांच और नौ में ये स्पष्ट करता है कि अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके हैं, तू नहीं जानता मैं जानता हूं। मेरे जन्म और कर्म दिव्य हैं। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर दस के श्लोक नंबर दो में भी ये स्पष्ट करता है कि मेरी उत्पत्ति तो हुई है, लेकिन मेरे जन्म को ये देवता लोग और ऋषि लोग नहीं जानते, क्योंकि ये मुझसे उत्पन्न हुए हैं। और इसकी उत्पत्ति यानी पिता की उत्पत्ति को कौन बता सकता है? दादाजी बता सकते हैं, यानी पिता के पिता। तो बच्चों को अपने पिता की जन्म के बारे में जानकारी नहीं होती। तो ये जितने भी यहाँ इक्कीस ब्रह्मांड के अंदर प्राणी हैं, ये सभी काल और दुर्गा से उत्पन्न हैं। तो हम यहाँ के प्राणी इस काल के जन्म को कैसे जान सकते हैं? इस ज्योत स्वरूपी निरंजन काल के पिता ने, ब्रह्म के पिता यानी कबीर परमेश्वर जी ने, उस अमर पुरुष ने आकर के इसकी जन्म तिथि बताई, इसकी जन्म बताया, कैसे उत्पत्ति हुई है। अब इसे सिद्ध हो गया कि गीता ज्ञानदाता भी नासवान और ओम नाम का जाप करके जो प्राणी ब्रह्मलोक में जाते हैं वो भी पुनरावर्ती के अंदर। लेकिन इसे ये स्पष्ट करना चाहता है ये दास कि गीता जी में गीता ज्ञानदाता का केवल एक ओम मंत्र है, नथिंग एल्स। फिर इसने कहा है कि मेरा जो सिमरण करना है उसकी विधि है युद्ध भी कर। आठवें अध्याय के पांच और सात श्लोक में स्वयं कहता है युद्ध भी कर और मेरा स्मरण भी कर।
अब युद्ध से कठिन काम कोई नहीं हो सकता। और युद्ध करते समय भी कहा इसे ना ओम नाम का स्मरण कर। तो पूरी गीता जी में ये हठ योग के विषय में जानकारी, यानी किसी जो सदग्रंथ मान्य सदग्रंथ है उनमें केवल यही प्रमाण दिया गया है कि काम करते करते उठते बैठते भक्ति भगवान की करो। हठ योग का जो प्रावधान कहीं भी किसी ग्रंथ में है तो वो शास्त्र विरुद्ध साधना है। अब यही प्रमाण यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 के श्लोक नंबर 15 में स्पष्ट किया है कि ओम कर्तु समर किलबे समर कर्तुम समर। ये देखिएगा यजुर्वेद, ये महर्षि दयानंद सरस्वती द्वारा अनुवादित है। ये कहाँ से प्रकाशित है? प्रकाशक हैं सार्वदेशिक कार्य प्रतिनिधि सभा दो बटा पांच महर्षि दयानंद भवन रामलीला मैदान नई दिल्ली से। और महर्षि दयानंद सरस्वती द्वारा इसके संपूर्ण चालीस अध्यायों का अनुवाद है। मुद्रक है प्रिंस ऑफसेट प्रिंटर्स पंद्रह सौ दस पटौदी हाउस दरियागंज नई दिल्ली से। इसके हम चालीसवें अध्याय पर आते हैं। ये है चतवालीसौ अध्याय, चालीसवां अध्याय यजुर्वेद, ये पंद्रहवां मंत्र है। वायु अनिलम अमृतम अथिदम भस्मांतम शरीरम ओम करतो समर किलबे समर कर्तुम समर। हे कर्म करने वाले जीव तू, इसने भी अनुवाद ठीक नहीं करना आया। फिर इसका अर्थ है कि करतो काम करते करते ओम नाम का सिमरण करो। किलबे माने विशेष किलबलाहट यानी कसक के साथ सिमरण करो, और कर्तुम माने अपना परम कर्तव्य जानकर ओम नाम का सिमरण कर। वायु अनिलम अमृतम भस्मांतम शरीरम, जब तेरा शरीर नष्ट हो तब तक इसका सेवन कर, तब तेरे को जो ओम से मिलने वाला अमृतम अमृतव है, ये तेरी आत्मा को, तेरे प्राण को, वायु माने प्राण को, जीव को, वो प्राप्त हो जाएगा। और यही गीता जी कह रही है आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म विहारण मामनुसमरण यह प्रयाति तजन देहम सयाति परमागति। तो इसे सिद्ध हो गया कि शास्त्र अनुकूल साधना ओम से प्रारंभ होती है। गीता ज्ञानदाता से अर्जुन ने प्रश्न किया कि भगवान आपने सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में जिस तत्ब्रह्म की जानकारी दी है, आठवें अध्याय के गीता जी के अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर एक में अर्जुन ने प्रश्न किया गीता ज्ञानदाता से कि आप जी ने श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर सात के श्लोक उनतीस में बताया है कि जो जरा और मरण, जरा माने बुढ़ापे के दुख से और मृत्यु के दुख से जो मोक्ष के लिए प्रयत्न करते हैं, वे व्यक्ति तत्ब्रह्म से और सारे अध्यात्म ज्ञान से और सभी कर्मों से परिचित हैं। जो व्यक्ति यहाँ के यानी जरा और मृत्यु, ये सबसे बड़ा संकट है इस मानव शरीर पर। एक तो वृद्ध अवस्था का कहर और फिर मृत्यु, ये दोनों दुख। तो कहते हैं इनसे जो छूटने का, यानी केवल जरा और मरण कहाँ छूटेगा? और जब तक हमारा जन्म मरण रहेगा तो जरा भी बुढ़ापा भी होगा और मृत्यु भी होगी। तो जरा और मरण छूटे, खत्म हो, पूर्ण मोक्ष हो, तो तब ये संकट मिटे। उसके लिए गीता ज्ञानदाता ने बताया है कि तत्वदर्शी संतों की खोज कर, चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में वो तत्वदर्शी संत तुझे उस तत्व ज्ञान का उपदेश करेंगे जो परमात्मा ने स्वयं आकर बोला है। सचिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में जो ज्ञान कहा गया है, चौथे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक में कहा है कि परमात्मा ने, परम अक्षर ब्रह्म ने स्वयं आकर के अपने मुख कमल से जो ज्ञान दिया है वो सचिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में वो ज्ञान है, और वो ज्ञान तत्व ज्ञान है। चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में कहा, उस तत्व ज्ञान को तू तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ। अपने आत्मा यहाँ चौथे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक में एक ब्रह्मणे मुखे शब्द है, ये दिखाता हूं आपको। ये चौथे अध्याय का बत्तीसवां श्लोक है गीता जी का। इसमें लिखा है कि एवं बहुविधा यज्ञा विदिता ब्रह्मणे मुखे, इन्होंने इस ब्रह्मणे मुखे का अर्थ गलत कर दिया। इस प्रकार और भी बहुत तरह के यज्ञ ब्रह्मणे का अर्थ कर दिया, वेद नहीं, ये गलत कर दिया। मुखे माने उसके मुख कमल से, और इसकी वाणी कर दी। अब ब्रह्मणे का अर्थ देखिएगा सत्रहवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में सही है, यहाँ ये विचलित नहीं है। सत्रहवें अध्याय का ये तेईसवां श्लोक है, इसमें भी ये ब्रह्मणे शब्द है। ओम तत्सत इति निर्देश ब्रह्मण तिर्विध समर्थ है, ब्राह्मणा तेन वेदा च यगा च विहिता पुरा। ओम ओम तत् तत् सत सत, ऐसे यह तीन प्रकार का ब्रह्मण माने सचिदानंद घन ब्रह्म का नाम कहा है। ये बिल्कुल ठीक है। ब्रह्मण माने सचिदानंद घन ब्रह्म, यानी परम अक्षर ब्रह्म, पूर्ण परमात्मा ब्रह्म माने। तो यहां फिर आते हैं चौथे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक में गीता जी के।
ये बत्तीसवां श्लोक, इसमें ब्रह्मण्य शब्द इसमें है, तो यहाँ इन्होंने अनुवाद गलत कर दिया। इस प्रकार और भी बहुत तरह के यज्ञ, यज्ञ माने धार्मिक अनुष्ठानों, अनुष्ठान, सचिदानंद घन, यह लिखना चाहिए था सचिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में, सचिदानंद घन ब्रह्म कहो, परम अक्षर ब्रह्म कहो, उसकी वाणी में विस्तार से कहे गए हैं। मुखे का अर्थ है उस परमात्मा ने, सचिदानंद ब्रह्म ने अपने मुख से बोली है वह वाणी। तो वो सचिदानंद घन ब्रह्म कौन है, इसकी जानकारी डिटेल में दी जाएगी। अभी इतना ही समझें कि गीता ज्ञानदाता से अन्य है कोई परमात्मा, तो उसको तत्व ज्ञान कहा है। चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में कहा है कि जो सचिदानंद घन ब्रह्म ने जो वाणी बोली है उसमें बहुत विस्तार के साथ धार्मिक अनुष्ठानों की जानकारी है और वो तत्व ज्ञान है। उस तत्व ज्ञान को तू तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझिए। देखिए अध्याय नंबर चार का श्रीमद् भगवद गीता चौंतीसवां श्लोक, उस तत्व ज्ञान को जो सचिदानंद घन ब्रह्म ने अपने मुख से बोला है वो तत्व ज्ञान है। तत्वदर्शी ज्ञानियों के पास जाकर समझ, उनको भली भांति दंडवत प्रणाम करने से, उनकी सेवा करने से और कपट छोड़कर सरलता पूर्वक प्रश्न करने से वे परमात्म तत्व को भली भांति जानने वाले ज्ञानी महात्मा तुझे तत्व ज्ञान का उपदेश करेंगे। अच्छा, अब हम आते हैं वापस सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में। इसमें गीता ज्ञानदाता कहता है कि मैंने जो राय दी है, जो सलाह मैंने दी है, इसके अनुसार जो इस पर आश्रित हो जाता है वो तत्वदर्शी संतों को खोज लेता है। उसके बाद उनको उस तत्वब्रह्म की और सारे अध्यात्म ज्ञान की कंप्लीट और सभी कर्मों की पूर्ण जानकारी हो जाती है। तो वो केवल जरा और मरण से ही छूटने का प्रयत्न करते हैं। वो फिर संसार के इस झूठे सुख की कोई डिमांड नहीं करते, वो इस जन्म और मरण के संकट को ही मिटाना चाहते हैं। अब देखो, अब हम आते हैं सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में। ये है श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर सात का और श्लोक नंबर उनतीस, ये नीचे है। इसमें संस्कृत पढ़ेंगे हम। जरा मरण मोक्ष आए, जरा माने वृद्ध अवस्था का कहर दुख, मरण माने मृत्यु के मोक्ष के लिए, इसे छुटकारे के लिए, माम आश्रित यतंती, ये मेरे, मेरा आश्रय लेकर जो मैंने सलाह दी है कि तत्वदर्शी संत की खोज कर ले, वो बताओगे तुझे तत्व ज्ञान। इस, इस ज्ञान का जो आश्रय कर लेते हैं यतंती, ये जो इसको छूटने के लिए जो प्रयत्न कर रहे हैं, इस ज्ञान को आश्रय करके तत्वदर्शी संतों को खोज लेते हैं, ते ब्रह्म तत्विदु, वे ब्रह्म तत्व, इसको तत्व ब्रह्म कहो चाहे ब्रह्म तत्व कहो, विदु माने जानते हैं। कृत्स्नम अध्यात्म च कर्म च अखिलम, वह सारे कर्म को सभी कर्मों से और संपूर्ण अध्यात्म से और उस तत्व ब्रह्म से वे विदु माने परिचित हैं, उसको जान चुके हैं, उसको जानते हैं। अब क्या कह रहा गीता ज्ञानदाता कि जो केवल यहां से जरा और मरण के छूटने के लिए ही प्रयत्न कर रहे हैं, यहाँ की किसी वस्तु की चाह नहीं रखते, उनको पता चल चुका है ये झूठा लोक है, हैं? KABIR SAHIB कहते हैं क्या मांगू कुछ थिर ना रही और देखत नैन चला जग जाई, एक लख पूत सवा लख नाती, उस रावण का आज दीवान बाती। क्या मांगे, पुत्र मांगे या धन मांगे? रावण का एक लाख पुत्र थे और सारी सोने की लंका बनाए बैठा था। एक मिनट में बिरान माटी होगी, मर गया, मृत्यु को प्राप्त हुआ। आज कोई दीपक जलाने वाला शेष नहीं बचा, तो क्या मांगे ये झूठे सुख को? एक मिनट में मृत्यु हो जाए, बड़ी बनाई फैक्ट्री यहीं रह जाए अपनी, क्या फूकेंगे इसको? जो काम करना था, झंझट मिटाना था, वो भूल गए, क्योंकि यहाँ कोई ज्ञान देने वाला मिला नहीं। परमात्मा आए तो उनकी हमने सुनी नहीं, क्योंकि न ज्ञानी संत महंत आचार्य शंकराचार्यों ने हमारे को उल्टा पाठ पढ़ा दिया, भगवान से दूर रखा। अब समय आ गया, अब संभलो। अब यहाँ क्या कहा है कि जो जरा और मरण से मेरे इस ज्ञान का आश्रय करके जरा और मरण से छूटने के लिए प्रयत्न करते हैं, वे उस ब्रह्म से, तत्ब्रह्म से और सारे अध्यात्म से, ज्ञान से और सभी कर्मों से परिचित। अब गीता ज्ञानदाता से अर्जुन ने फिर आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र में पूछा, फिर किम तत्ब्रह्म, वो तत्ब्रह्म क्या है, वो भगवान कौन है जिसके बारे में जानने के बाद फिर यहाँ की किसी वस्तु की डिमांड नहीं रहती, इच्छा नहीं रहती उस सुख को जानकर सतलोक वाले को। अब देखना, हम श्रीमद् भगवत गीता अध्याय सात का ये श्लोक नंबर उनतीस यहाँ संस्कृत है, इसका यहाँ पर अनुवाद है। जो मेरे शरण होकर मां माश्रित है जरा मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, जरा माने वृद्ध अवस्था बुढ़ापा, मरण माने मृत्यु, वे पुरुष तत्ब्रह्म, तत् माने उस, ब्रह्म माने ब्रह्म को, तत्ब्रह्म और संपूर्ण अध्यात्म को और संपूर्ण कर्म को विदु माने जानते हैं। इसमें ये कहता है कि जो मुझे जानता है वो तो केवल मेरे तक ही सीमित है, मुझे ही जानता है, और जो मेरे इस ज्ञान का आश्रय ले लेता उस तत्ब्रह्म से परिचित है। तो आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र में अर्जुन ने पूछा, वो किम तत्ब्रह्म, वो कौन है, फिर तत्ब्रह्म क्या है वो बताइए। ये यहाँ हम पढ़ रहे थे, इसके तुरंत बाद साथ में ही यहाँ पर है अष्टमा अध्याय, आठवां अध्याय। प्रथम मंत्र में लिखा है, किम तत्ब्रह्म किम अध्यात्म किम कर्म पुरुषोत्तम अधिभूत च किम प्रोक्तम अधिदेवम किम उच्यते। वह ब्रह्म क्या है पुरुषोत्तम, वह ब्रह्म क्या है, इसका उत्तर दिया है इस आठवें अध्याय के और तीसरे मंत्र में। परम अक्षर ब्रह्म है, अक्षरम ब्रह्म परमम, यह है वो परम अक्षर ब्रह्म है। ठीक है, इससे सिद्ध हो गया कि गीता ज्ञान दाता से कोई अन्य है वो परमात्मा, ब्रह्म माने भगवान। ब्रह्म, एक तो ब्रह्म का अर्थ परमात्मा होता है, ये जो ब्रह्म यहाँ का मालिक है ये सर्वब्रह्म है, ये नासवान भगवान है। और तत्ब्रह्म वह परमात्मा, वो परम अक्षर ब्रह्म है। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर सोलह और सत्रह में तीन पुरुष बताए हैं। एक सरपुरुष, पुरुष कहो चाहे ब्रह्म कहो, सरब्रह्म कहो, सरपुरुष कहो, पुरुष माने प्रभु, और एक अक्षर पुरुष। सरपुरुष जो है ये ब्रह्म, जिसको हम सीधा ब्रह्म बोल देते हैं, ये सरपुरुष है, सरब्रह्म है, जिसको काल भी कहते हैं। ये इक्कीस ब्रह्मांड का स्वामी है जिसके लोक में हम रह रहे हैं। और दूसरा अक्षर पुरुष है जिसको अक्षर ब्रह्म भी कहते हैं, वो सात संख ब्रह्मांड का स्वामी है। उससे हमारा ज्यादा लिंक नहीं है, लेकिन उसके लोक के अंदर से हमें पार होना है, उसके अंदर से क्रॉस करना है, उसका कुछ टैक्स देना है, तो उसका भी मंत्र हमने जाप करना है उसकी किराया देने के लिए। और जाना हमने परम अक्षर ब्रह्म के पास है। गीता अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर सोलह और सत्रह में तीन पुरुष हैं, सरपुरुष, अक्षर पुरुष, और इनके अंतर्गत जितने प्राणी हैं, ये तो सोलहवें श्लोक में लिखा है कि ये सभी नासवान हैं और ये, ये भगवान पुरुष भी नासवान है। पंद्रहवें अध्याय के सत्रहवें श्लोक में ये देखिएगा, पंद्रहवां अध्याय श्रीमद् भगवद गीता सोलहवें श्लोक में लिखा है, द्वौ इमौ पुरुषौ लोके सरे च अक्षरे एव च सरे सर्वाणी भूतानि कटुस्थ अक्षर उच्यते। इसमें लिखा है कि इस लोक में पृथ्वी वाला लोक कहलाते हैं दोनों, इनका दोनों का क्षेत्र सरपुरुष और अक्षर पुरुष, ये अक्षर पुरुष और सरपुरुष, इस पुरुष को हम इनके साथ लगा सकते हैं। ये दो पुरुष हैं, सरपुरुष और अक्षर पुरुष, और इनके अंतर्गत जितने प्राणी हैं सब नासवान हैं, और जीवात्मा किसी की मरती नहीं, ये तो अंडरस्टूड है, अनुवादी नहीं का। इस संसार में नासवान और अविनाशी भी ये दो प्रकार के पुरुष हैं, ब्रह्म हैं, परमात्मा हैं, भगवान हैं, मालिक हैं। इसका अर्थ ये है संपूर्ण प्राणियों के शरीर तो नासवान है और जीवात्मा किसी की भी नहीं मरती है, तो अंडरस्टूड है, गधे की भी ना मरती होता है। अब सत्रहवें में कहा है कि उत्तम पुरुष है तू अन्य परमात्मा इति उदाहरत है, यह लोक चरमावी से विभर्ती अवय ईश्वर है, अवय माने अविनाशी।
वो उत्तम पुरुष, श्रेष्ठ परमात्मा, पुरुषोत्तम, असली पुरुषोत्तम तो इन दोनों से अन्य है। सोलहवें श्लोक में बताए गए पुरुषों से अन्य है। और वही परमात्मा कहा जाता है भगवान, जो सबको सुख दे दुख नहीं दे, उसको परमात्मा श्रेष्ठ आत्मा कहते हैं। और जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है वो है अविनाशी भगवान। अब हम फिर आते हैं गीता जी अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर एक में अर्जुन के पूछने से गीता ज्ञानदाता ने बताया कि वो तत्ब्रह्म परम अक्षर ब्रह्म है। एक सरपुरुष सरब्रह्म कहो, ये इक्कीस ब्रह्मांड का स्वामी है, इसको काल कहते हैं, जिसने गीता का ज्ञान दिया। ये ज्ञान बोल रहा है सरपुरुष सरब्रह्म, और दूसरा अक्षर पुरुष को चाहे अक्षर ब्रह्म को, वो सात संग ब्रह्मांड का स्वामी है, वो भी नासवान और ये सरपुरुष भी नासवान। इनके अंतर्गत जितने प्राणी ये सभी जन्म मृत्यु के अंदर। उत्तम पुरुष है तू अन्य परमात्मा इति उदाहरते, पंद्रहवें अध्याय के सत्तरवें श्लोक। वो है भगवान, वो है परमात्मा। परमात्मा का अर्थ होता है श्रेष्ठ आत्मा। यह लाखों लोग खावे, इसको भी परमात्मा कहते हैं मजबूरी में। ये परमात्मा नहीं है, ये श्रेष्ठ आत्मा नहीं है, ये सरपुरुष है, ये काल है। तो यहाँ ये खुद बता रहा है कि मेरी शरण में रहना है तो मेरी भक्ति कर, मेरा तो ओम नाम है। ओम नाम से जो गति होगी वो ब्रह्मलोक तक जाना है, और ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी जन्म मृत्यु में आते हैं। इसलिए ये राय दे रहा है कि यदि तूने उस परम शांति की आवश्यकता है तो परम शांति कब होगी? जब हमारा जन्म और मरण छूटेगा। जब तक जन्म और मरण है तो शांति हो ही नहीं सकती प्राणी को। तो ये कहता है गीता ज्ञानदाता, यदि तूने उसकी शरण में जाना है तो तत्वदर्शी संत की खोज कर, और उसका मंत्र सत्रहवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में आपने पढ़ लिया। उसमें लिखा है कि ओम तत्सत इति निर्देश है ब्रह्मण त्रिविध समर्थ। ब्रह्मणे माने सचिदानंद घन ब्रह्म यानी परम अक्षर ब्रह्म के पाने का इस तीन मंत्र के जाप का निर्देश है। निर्देश माने नथिंग एल्स, डायरेक्शन, ऑर्डर और कुछ नहीं। और उसके बारे में गीता ज्ञानदाता कहता है कि वो कंप्लीट मंत्र मैं नहीं जानता कि ओम तो सीधा सरपुरुष का है, ब्रह्म का, और तत् और सत ये सांकेतिक कोड वर्ड है, ये दास बता सकता है इस पृथ्वी पर किसी के पास नहीं आज के दिन। और पहले तो भगवान आए थे स्वयं, वो जान बता ही गए थे, या उन महापुरुषों को ज्ञान था जिनको वो मिले थे मालिक सीधे आकर कबीर जी उनसे प्रतिज्ञा करा दी थी कि अभी इस तत्व ज्ञान को खोलना नहीं है, अब समय है वो इसको खोलने का। तो अब ये दास को आदेश दिया परमात्मा ने कि अब इसका तू सब जगह सार्वजनिक कर। लेकिन बताना उसको है जो शरण में आएगा। ये कोड वर्ड है तत् और सत। ओम तो ब्रह्म का, सरपुरुष का, सरब्रह्म का, और तत् ये अक्षर ब्रह्म का, अक्षर पुरुष का मंत्र है। तत् और सत ये सांकेतिक कोड वर्ड है, ये दास के पास है। वो परम अक्षर ब्रह्म का तीसरा जो मंत्र सत्य है, जिसको सार नाम भी कहते हैं, जिसको सार शब्द भी कहते हैं। तो उस परमात्मा के उस लोक में जाने के लिए, जहां जाने के बाद फिर लौटकर संसार में कभी नहीं आते, उसके लिए तो आपने तत्वदर्शी संतों की खोज कर वो बताएगा। जैसे गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर एक से लेकर चार में तत्वदर्शी संत की पहचान भी बताई है कि जो उल्टे लटके हुए संसार रूपी वृक्ष के सभी विभाग बतावेगा, ऊपर को जड़, नीचे को तीनों गुण, रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिवजी रूपी शाखा वाला ये उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष है। और जो संत इसके सभी पार्ट बता देगा, सभी विभाग बतावेगा, पत्तों से लेकर जड़ तक, तना कौन भगवान है, डार कौन भगवान है, और शाखा कौन है, और पत्ते क्या है, मूल भगवान कौन है। स वेदवित, वह वेद के तात्पर्य को जानने वाला, अर्थात वो तत्वदर्शी संत। ये देखिए गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह का ये पंचदशो अध्याय का प्रथम श्लोक है। ऊर्ध्व मूलम अधः शाखम अश्वत्थम प्राहु अव्यम छंदासी यस्य पर्णानि ये तम वेद स वेदवित। ऊर्ध्व माने ऊपर को, अधः माने नीचे को, ऊपर को जड़ है, नीचे को शाखा। ये देखिएगा संसार रूपी वृक्ष जो कबीर परमेश्वर जी ने अपनी रचना को आप ही आकर बताया है और अब इस दास को ज्ञान कराया है। ये देखिएगा, ये समझो उल्टा लटका हुआ एक संसार रूपी वृक्ष है। ऊर्ध्व मूलम अधः शाखम। गीता ज्ञान दाता ने केवल ये बोला है कि ऊपर को जड़, नीचे को तीनों गुण, रजगुण ब्रह्मा सदगुण विष्णु तमगुण शिवजी रूपी शाखा वाला उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष है। और जो इसके सभी छंद यानी विभागों को बता देगा स वेदवित। कबीर परमेश्वर स्वयं आए थे अपना ज्ञान आप ही बताने के लिए। उन्होंने छह सौ वर्ष पहले कहा था अक्षर पुरुष एक पेड़ है, इसके इसको निरंजन कहो या सरपुरुष कहो, सरपुरुष वाकी डार और तीनों देवा शाखा है पात रूप संसार। और जड़ कौन है ये दास बताएगा। ये दास भेजा तत्वदर्शी संत बनाकर। ये जड़ है परम अक्षर ब्रह्म और ये तना है अक्षर पुरुष, पर ब्रह्म भी कहते हैं इसको, और डार है ये सरपुरुष ब्रह्म ज्योति निरंजन काल जो ब्रह्मा विष्णु महेश का पिता है। और इसकी आगे इसके तीन पुत्र इस संसार की शाखाएं हैं, रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी, और हम पात रूप संसार। श्रीमद् भगवत गीता फिर आगे हम श्रीमद् भगवत गीता में, श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर पंद्रह का पंचदशो अध्याय प्रथम मंत्र स्पष्ट करता है कि आदि पुरुष परमेश्वर मूल वाले अधय शाखम, ये गलत अनुवाद किया इन्होंने। ये देखो, इन्होंने ही दूसरे मंत्र में पंद्रहवें अध्याय के दूसरे श्लोक में अधय माने नीचे, अधय माने नीचे, दो बार अधय है नीचे, तो यहाँ ये विचलित हो गए। प्रथम मंत्र में ऊर्ध्व मूलम अधय शाखम, ऊपर को जड़ और नीचे को नीचे लिखना था शाखा वाला। ये संसार रूपी पीपल के वृक्ष को अविनाशी कहते हैं, वेद जिसके पत्ते कहे गए। उस संसार वृक्ष को जो व्यक्ति, जो संत मूल सहित जड़ से लेकर पत्तों तक तत्व से जानता है, स वेदवित, वह वेद के तात्पर्य को जानने वाला, अर्थात वो तत्वदर्शी संत है। या पहचान भी बता दी कि तत्वदर्शी संत की खोज कर उसके पश्चात वो सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी से परिचित होगा और उसमें कंप्लीट स्पिरिचुअल नॉलेज है, कंप्लीट। गीता ज्ञानदाता कहता मैं नहीं जानता उसको। फिर उसके बारे में कहा है गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर चार में कहा कि उसके पश्चात, ये देखिए गीता अध्याय नंबर पंद्रह का अब श्लोक नंबर चार देखेंगे हम, यहां जाते हैं श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर पंद्रह का श्लोक चार है। उसके पश्चात उस परम रूप, परम पद रूप परमेश्वर को भली भांति खोजना चाहिए, जिसमें गए हुए साधक फिर लौटकर संसार में नहीं आते, और जिस परमेश्वर से पुरातन संसार वृक्ष की प्रवृत्ति विस्तार को प्राप्त हुई है, अर्थात जिस परमेश्वर ने सब ब्रह्मांडों की रचना की है। यो गीता ज्ञानदाता से अन्य है जिसके विषय में ये बोल रहा गीता ज्ञानदाता, उसी आदि पुरुष नारायण के मैं शरण हूं। इस प्रकार दृढ़ निश्चय करके उस परमेश्वर का मनन और निधिध्यासन करना चाहिए। उसी की परपदे माने पूजा करनी चाहिए, उस पुरुष माने भगवान की, आदि पुरुष की, आदम पुरुषम, उस आदि पुरुष नारायण की, परम अक्षर ब्रह्म की पूजा करनी चाहिए। अब इसमें स्पष्ट कर दिया गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर एक से लेकर चार में कि तत्वदर्शी संत की प्राप्ति के पश्चात परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद साधक फिर लौटकर कभी संसार में नहीं आते, उनकी कभी जन्म मृत्यु नहीं होती। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर अठारह के श्लोक नंबर बैसठ में कहा कि अर्जुन, तू सर्वभाव से उस परमेश्वर की शरण में जा, उसकी कृपा से ही तू परम शांति को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा। बात खत्म होगी। अब गीता ज्ञानदाता अपने विषय में भी कह रहा कि मेरी भक्ति कर, युद्ध करना ही पड़ेगा, जन्म मृत्यु तेरी भी रहेगी मेरी भी रहेगी। यदि तूने परम शांति की आवश्यकता है तो तत्वदर्शी संत की खोज कर, और फिर वो देगा वो, वो मंत्र, वहां जाने की साधना। उसके बाद तो उस परमेश्वर के पास चला जाएगा, उस परमात्मा के उस परम पद की प्राप्ति हो जाएगी, जहां जाने के बाद साधक फिर लौटकर कभी संसार में नहीं आते। अब देखिएगा आठवें अध्याय पर फिर आते हैं। ये है गीता जी अध्याय नंबर आठ का, हम फिर से दोहराएंगे। यहाँ आठवां अध्याय है। प्रथम मंत्र में अर्जुन ने पूछा कि हे परमात्मा, आपने सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में, या सातवें अध्याय का उनतीसवां श्लोक है ये, जो मेरे प्राण होकर के जरा मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं वे तत् ब्रह्म, तत् उस ब्रह्म मान ब्रह्म को और संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण कर्मों को जानते हैं। तो यहाँ पूछा है आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र में, तो किम तत्ब्रह्म, वो तत्ब्रह्म क्या है, अध्यात्म क्या है और कर्म क्या है। तो इसका उत्तर दिया है आठवें अध्याय के गीता जी के तीसरे मंत्र में कि वह परम अक्षर ब्रह्म है। और अभी आपने पंद्रहवें अध्याय के एक से लेकर चार में स्पष्ट कर लिया कि तत्वदर्शी संत वो होगा जो सभी संसार रूपी वृक्ष के विभागों को बता देगा। उसके पश्चात परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए, जहां जाने के बाद साधक फिर लौट कर कभी संसार में नहीं आते। तो यहां बताया है कि वो परम अक्षर ब्रह्म है। अब आठवें अध्याय के पांच और सात श्लोक में गीता ज्ञानदाता अपने विषय में कहता है, तू मेरा भक्त बन, मुझे ही प्राप्त होगा, और मेरा श्रवण कर और युद्ध भी कर। मेरी भक्ति करनी है तो आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में गीता जी में आपने देख लिया। ये देखिए आठवें अध्याय का तेरहवां श्लोक, ये गीता अध्याय नंबर आठ का, श्रीमद् भगवद गीता अध्याय आठ का श्लोक नंबर तेरह में स्पष्ट किया है। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारण माम अनुसमरण ये प्रयाति तजन देहम सयाति परमाम गति। मुझ ब्रह्म का, माम ब्रह्म, मुझ ब्रह्म का ओम इति एक अक्षर, केवल ये एक ओम अक्षर है, और जो उच्चारण करके सिमरण करता हुआ ये प्रयाति तजन देहम, अंतिम सांस तक जो सिमरण करता हुआ शरीर छोड़कर जाता है, ये सयाति परमाम गति, वह ओम से मिलने वाली परम गति को प्राप्त होता है। मेरी ये ओम मंत्र है और इससे मिलने वाली ही परम गति है। यहां से शुरू किया है कि जो पुरुष ओम ओम इस एक अक्षर ब्रह्म को उच्चारण करता हुआ मुझ निर्गुण ब्रह्म का सिमरण करता हुआ शरीर छोड़कर त्याग कर जाता है, वह पुरुष परम गति को प्राप्त होता है, जो ओम से मिलने वाली परम गति है।
ओम से मिलने वाली परम गति क्या है? ब्रह्मलोक। आठवें अध्याय के सोलहवें श्लोक में लिखा है कि ब्रह्म लोक पर्यंत सब लोग पुनरावर्ती में है। यहाँ देखो ये स्टार लगा रखा पुनरावर्ती पर, यहाँ इन्होंने टिप्पणी की है, अर्थात जिसको प्राप्त होकर पीछे संसार में आना पड़े ऐसे। इसको ब्रह्म पुनरावर्ती, ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी पुनरावर्ती में है, वहां गए हुए भी जन्म मृत्यु में ही रहते हैं, परम शांति नहीं हो सकती। यहाँ इन्होंने अनुवाद गलत कर दिया, परंतु अर्जुन हे कुंती पुत्र मुझको प्राप्त होकर पुनर्जन्म नहीं होता, ये अनुवाद गलत कर रखा है। इसका अर्थ ये है, जो ये नहीं जानते कि ब्रह्मलोक तक भी गए हुए प्राणी जन्म मृत्यु में रहते हैं, वो मुझे प्राप्त होकर भी अर्जुन उनका पुनर्जन्म होता है। इसका अर्थ ये बनता है, विद माने जानना भी होता है। अब यदि इन नाला अनुवाद यहाँ पक्का माने हम कि मुझे प्राप्त होकर फिर जन्म मृत्यु को नहीं प्राप्त होते, तो फिर वो सारे श्लोक गलत हो जाते हैं। दूसरे अध्याय का बारहवां श्लोक और चौथे अध्याय का पांच और आठवां श्लोक, ये देखो गीता अध्याय नंबर दो का ये बारहवां श्लोक है। न तो ऐसा ही है कि किसी काल में मैं नहीं था अथवा तू नहीं था अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और न ही ऐसा है कि इससे आगे हम नहीं रहेंगे। यानी तेरा और मेरा और सबका, इन सबका जन्म मृत्यु होता रहेगा, हम अविनाशी नहीं है। यह देखो दूसरे अध्याय के सत्रहवें श्लोक में कहा कि अविनाशी तो ये सत्रहवां श्लोक है दूसरे अध्याय का, नाश रहित तो उसको जान जिससे ये संपूर्ण जगत दृश्य वर्ग व्याप्त है, यानी जिसने सब ब्रह्मांडों की रचना करी है, इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है। गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर सत्रह में जिसके विषय में कहा है कि उत्तम पुरुष तो अन्य परमात्मा इति उदाहरत है, ये लोक धर्म अविश्य विभर्ति अवैश्वर है, वो है अविनाशी परमात्मा। तो अब चौथे अध्याय के पांच और नौ में ये गीता ज्ञानदाता कहता है अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके हैं। ये देखिएगा श्रीमद् भगवद गीता अध्याय चार का ये श्लोक नंबर पांच है नीचे, इसका अनुवाद यहाँ पर किया इन्होंने। हे परंतम अर्जुन, मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको तू नहीं जानता, मैं जानता हूं। अब चौथे अध्याय का नौवां श्लोक, हे अर्जुन मेरे जन्म और कर्म दिव्य हैं, अलौकिक हैं। इससे सिद्ध है कि गीता ज्ञानदाता का जन्म और मृत्यु होता है, यह स्वीकार करता है। और यहाँ आठवें अध्याय के सोलहवें श्लोक में यदि ये माने इनका अनुवाद के मुझे प्राप्त होकर फिर कभी जन्म मरण में नहीं आते, तो इस ये खुद भी तो नाशवान है, इसको प्राप्त कैसे अविनाशी हो सकते हैं? तो वहां अनुवाद गलत है। जो ये नहीं जानते कि ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी जन्म मृत्यु में आते हैं, अर्जुन वो व्यक्ति मुझे प्राप्त होकर भी उनका पुनर्जन्म होता है। इसका अर्थ ये बना सही आठवें अध्याय सोलहवें श्लोक का।
और दसवें अध्याय के दूसरे श्लोक में स्वयं स्वीकार करता है गीता ज्ञानदाता कि मेरी उत्पत्ति तो हुई है, लेकिन ये नहीं जानते जो मेरे से उत्पन्न हुए हैं। इक्कीस ब्रह्मांड के प्राणी इसी से उत्पन्न हुए हैं। इसका जो पिता है, ब्रह्म का जो जनक है, वो कबीर परमेश्वर है, परम अक्षर ब्रह्म है। उसने आके इसकी उत्पत्ति बताई है, जो दास सृष्टि रचना में आपको बताता है, जो कबीर सागर में लिखी हुई है। ये देखिएगा, ये दसवां अध्याय है गीता का, और ये दसवां अध्याय का ये दूसरा मंत्र है। मेरी उत्पत्ति को गीता ज्ञानदाता कहता है, ये काल कहता है ब्रह्म, मेरी उत्पत्ति को लीला से प्रकट होने को न देवता लोग जानते हैं न महर्षि जन ही जानते हैं, क्योंकि मैं सब प्रकार से देवता और महर्षियों का अधिकार हूं। इनका पिता है ये ब्रह्मा विष्णु महेश का। तो पिता की उत्पत्ति को संतान कैसे जाने? तीन देव सो उसको ध्यावे, इस निरंजन का ये पार न पावे। आज तक ब्रह्मा विष्णु महेश को पता नहीं हमारा पिता कौन है। कबीर परमेश्वर ने आके बताया कि ज्योत स्वरूपी काल ये इनका पिता है और दुर्गा इनकी माता है। छह सौ वर्ष पहले कहा था। अब हम आते हैं आठवें अध्याय के, आठवें अध्याय का तेरहवां श्लोक आपने पढ़ लिया कि गीता ज्ञानदाता कहता है कि मुझ ब्रह्म का केवल एक ओम अक्षर है, इसका जाप करेगा तो मुझे प्राप्त होगा। ओम अक्षर की साधना करने वाला कहाँ जाएगा? ब्रह्मलोक में। पुणात्मा ये बहुत घना अंधेरा हो रहा है, इसको कति जड़ते निकालना पड़ेगा जब हृदय में समाओगे आपके। एक और प्रमाण देता हूं, श्रीमद देवी भागवत, ये श्रीमद देवी भागवत यानी देवी पुराण है, इसमें देखिएगा प्रमाण कितना शानदार है। गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। इसके संपादक हैं हनुमान प्रसाद पोदार और चिमन लाल गोस्वामी। ये गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है और इसके पाँच सौ बैसठ पृष्ठ पर ले चलते हैं आपको। ये है सातवां स्कंद संक्षिप्त देवी भागवत, पाँच सौ बैसठ पृष्ठ है, फाइव सिक्स टू। इस पे देवी जी हिमालय राजा को ज्ञान दे रही है। देवी द्वारा हिमालय को ज्ञान उपदेश, ब्रह्म स्वरूप का वर्णन।
श्री देवी जी कहने लगी, पर्वतराज, उस ब्रह्म का क्या स्वरूप है यह बतलाया जाता है। पहले तो अपने बारे में बताती है, फिर कहती है नहीं, अगर तुझे भक्ति करनी है तो उसकी भक्ति कर, जो प्रकाश रूप सबके अत्यंत समीप स्थित, हृदय रूप गुहा में स्थित होने के कारण गुहाचर नाम से प्रसिद्ध है, महान पद अर्थात परम प्राप्य है। उस वह समस्त प्रज्ञा के ज्ञान से परे है, अर्थात किसी की बुद्धि में आने वाला नहीं है, तुम जानो। जो परम प्रकाश रूप है, सूक्ष्म से अति सूक्ष्म है, वह है परम सत्य। इसने किते इसको ब्रह्म कह दिया, किते अक्षर ब्रह्म कहा, यह है ब्रह्म के बारे में। वह परम सत्य अमृत अविनाशी तत्व सौम्य है। सौम्य उस वेदने योग्य लक्ष्य का तुम वेदन करो, मन लगाकर उसमें तन्मय हो जाओ। इसमें बताया है कि प्रणव ओम धनुष है, जीवात्मा बाण है, ब्रह्म को लक्ष्य कहा गया है। यहाँ देखो, अब देवी जी कहती एकमात्र परमात्मा को ही जाने, दूसरी सब बातों को छोड़ दे। यही अमृत रूप परमात्मा के पास पहुंचाने वाला पुल है। संसार समुद्र से पार होकर अमृत स्वरूप परमात्मा को प्राप्त कराने का ये सुलभ साधन है। अब यहां बताया है कि इस आत्मा का ओम के जप के साथ ध्यान करो, इससे अज्ञान में अंधकार से सर्वथा परे और संसार समुद्र से उस पार जो ब्रह्म है उसको पा जाओगे, तुम्हारा कल्याण हो। ओम नाम का जाप और ब्रह्म का है, इसके जाप से क्या प्राप्ति होगी? ब्रह्म प्राप्ति। और वो ब्रह्म कहाँ रहता है देखना, ब्रह्म को पा जाओगे तुम्हारा कल्याण हो। और वो कहाँ रहता है? ये पांच सौ तिरसठ पृष्ठ पर हम पढ़ रहे हैं, तसात्मा स्कंद। वह यह सबका आत्मा ब्रह्म, ब्रह्मलोक रूप दिव्य आकाश में स्थित है। वो ब्रह्मलोक में रहता है, वो ब्रह्म। इससे सिद्ध हो गया कि ओम नाम के जप करने से केवल ब्रह्म प्राप्ति होती है और ब्रह्मलोक प्राप्ति होती है। वो ब्रह्मलोक में रहता है, वहां जाना है, वही प्राप्ति होगी उसकी। और गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर सोलह में कहा कि ब्रह्मलोक पर्यंत ये सभी पुनरावर्ती में वहां गए प्राणी भी जन्म मृत्यु में आते हैं। और ब्रह्म कहता है कि मेरा एक ओम मंत्र है। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर तेरह में स्पष्ट करता है। इससे सिद्ध ये भी हो गया कि गीता जी का ज्ञान ये ब्रह्म दे रहा है, सरपुरुष दे रहा है श्री कृष्ण जी में प्रवेश करके। ये आगे आने वाले समय में आपको डिटेल बताएंगे। गीता जी का ज्ञान श्री कृष्ण ने नहीं बोला, श्री कृष्ण का केवल शरीर प्रयोग किया गया था। जैसे एक प्रेतात्मा दूसरी के शरीर में आकर अपना ऊट पटांग जो कहना सुनना वह कहकर निकल जाती है, फिर ओरिजिनल आत्मा को कुछ ध्यान नहीं, मैंने क्या बोला था और ही बताते हैं उसको। ऐसे महाभारत में आपको प्रमाण दिखाएंगे। पहले इस कंसेप्ट को क्लियर करते हैं।
कि गीता के अंदर लिखा है कि शास्त्र विधि को त्याग कर जो मनमाना आचरण करते हैं उनकी दुर्गति होती है। शास्त्र विधि को त्याग कर मनमानी पूजाएं जो करते हैं, और शास्त्र में क्या ज्ञान है? वेद में केवल ओम मंत्र, यजुर्वेद अध्याय नंबर चालीस के श्लोक पंद्रह में स्पष्ट कर दिया, केवल ओम मंत्र है। और गीता ज्ञानदाता कहता है कि मेरा केवल एक ओम मंत्र है, आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में गीता जी में। अब आठवें अध्याय के पांच और सात मंत्र में ये कहता है मेरी भक्ति कर, मेरा भगत बन, मुझे प्राप्त होगा, पर युद्ध भी करना पड़ेगा। युद्ध करेगा फिर शांति कहाँ? फिर ये कहता है परम शांति चाहिए, जरा मरण से छूटना चाहता है तो तत्वदर्शी संतों की खोज कर, और उसका केवल एक ओम तत्सत ये तीन मंत्र का जाप है, नथिंग एल्स। ये हन सर स हम, ये कोई मंत्र नहीं है। इसी कारण से तो हमारा सारा जीवन नष्ट हो गया और इस हंस जी महाराज का भी जीवन नाश हो गया। अब दिखाएंगे आपको कैसी हालत होकर मरे ये, अंत में क्या दशा हुई इनकी। अब आठवें अध्याय का देखिएगा, गीता जी का आठवां अध्याय मंत्र नंबर पांच में गीता ज्ञानदाता कहता है कि जो अंत काल में भी मुझको ही स्मरण करता हुआ शरीर को त्याग कर जाता है वह मेरे साक्षात स्वरूप को प्राप्त होता है। मद भावम याति, वो मेरे वाले भाव को प्राप्त होता है। उसका अर्थ ये बनता है, इसमें संशय नहीं है। फिर छह मतलब सिर्फ ये बता आठवें अध्याय के में कि जो जिसकी अंत समय में जिसके भाव में भावित रहता है, यानी अंत समय में जिसमें जिसकी आस्था है उसी को प्राप्त होता है। अंत काल में जिस जिस भी भाव को स्मरण करता हुआ शरीर का त्याग करता है उस उसको ही प्राप्त होता है, सदा उसी भाव से वह भावित रहा है। अब सातवें में क्या बताया है आठवें अध्याय के गीता जी में, इसलिए हे अर्जुन तू सब समय में मेरा स्मरण कर और युद्ध भी कर। अब गीता ज्ञानदाता कहता है कि मेरा स्मरण कर, ओम नाम है, ओम नाम का जाप कर और युद्ध भी करना पड़ेगा तुझे। यदि इस युद्ध से झंझट छुटना चाहता है, छुटाना चाहता है, परम शांति चाहता है, तो आठवें अठारहवें अध्याय के बैसठवें श्लोक में कह दिया कि सर्वभाव से उस परमेश्वर की शरण में जा। वो परम अक्षर ब्रह्म आठवें अध्याय के तीसरे मंत्र में इसने सिद्ध कर दिया, वो परम अक्षर ब्रह्म है। और उसी की कृपा से ही, उस परमात्मा की कृपा से ही तो परम शांति को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा, जहां जाने के बाद लौटकर फिर संसार में प्राणी कभी नहीं आते। पंद्रहवें अध्याय के चौथे श्लोक में लिखा है। तो यहां ये कह रहा है कि मेरा सिमरण कर और युद्ध भी कर। अब इसके बाद क्या बताता है कि जो मेरा श्रवण करता है तो मुझे प्राप्त होगा, और उस परम अक्षर ब्रह्म की साधना करेगा उसको प्राप्त होगा। इतनी सी बात है। ये देखिएगा आठवें अध्याय का हम सातवां श्लोक पढ़ रहे हैं।
इसलिए हे अर्जुन, तू सब समय में मेरा स्मरण कर, युद्ध भी कर। इस प्रकार मुझ में अर्पण किए हुए मन बुद्धि से युक्त होकर निसंदेह मुझको ही प्राप्त होगा। अब आठवें श्लोक में उस परम अक्षर ब्रह्म के बारे में बताया है। आठवें अध्याय के आठ, नौ, दस, तीन श्लोकों में, हे पार्थ, ये नियम है, परमेश्वर के ध्यान अभ्यास रूप नहीं, अभ्यास योग युक्तेन, जो तत्वदर्शी संत जिस मंत्र का जाप बतावेगा उस जाप के अभ्यास से दूसरी ओर न जाने वाले चित्त से, यानी और किसी की पूजा नहीं करनी, निरंतर चिंतन करता हुआ परम दिव्यम पुरुषम, परम प्रकाश रूप दिव्य पुरुष को, अर्थात उस परमेश्वर को, परम अक्षर ब्रह्म को प्राप्त होता है। ये नौवां श्लोक, आठवां पढ़ दिया हमने श्लोक। जो पुरुष सर्वज्ञ अनादि, सबके नियंता, सूक्ष्म से अति सूक्ष्म, सबके धारण पोषण करने वाले, अत्यंत अचिंत स्वरूप, सूर्य के सदृश नित्य चेतन प्रकाश रूप, अविद्या से अति परे सचिदानंद घन ब्रह्म परमेश्वर का श्रवण करता है, यानी जो परम अक्षर ब्रह्म का श्रवण करता है। अब आठवें अध्याय के और दसवां श्लोक हम पढ़ रहे हैं, आठ नौ दस तीन में, वह भक्ति युक्त पुरुष, वो भक्ति युक्त पुरुष उस तीन नाम के मंत्र के जाप करने वाला, उस भक्ति की शक्ति से अंतकाल में योग बल से, यानी भक्ति की शक्ति से, योग माने साधना की शक्ति से, भ्रकुटी के मध्य में प्राणों को अच्छी प्रकार स्थापित करके फिर निश्चल मन से श्रवण करता हुआ उस दिव्य रूप परम पुरुष परमात्मा को ही प्राप्त होता है। अब इसे क्या सिद्ध हो गया? श्रीमद् भगवत गीता में दो परमात्माओं का रोल है विशेषकर, और तीसरा जो अक्षर पुरुष, जैसे गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर सोलह और सत्रह में तीन पुरुष, तीन ब्रह्म बताए हैं। तीन पुरुष कहो चाहे ब्रह्म को, स्वामी कहो, मालिक कहो, प्रभु कहो, एक सर पुरुष और अक्षर पुरुष, ये तो दोनों ही नासवान, इनके अंतर्गत जितने प्राणी हैं ये भी नासवान, जीवात्मा किसी की मरती ही नहीं। पंद्रहवें अध्याय के फिर सत्रहवें श्लोक में कहा कि उत्तम पुरुष है तो अन्य परमात्मा इति उदाहरते, इन दोनों से अन्य है वो जो जिसको पुरुषोत्तम कहते हैं, वो परमात्मा, वो अविनाशी है, वो सबका धारण पोषण करता है और सबकी उत्पत्ति करने वाला सर्व उत्पादक प्रभु भी वही है। तो आठवें अध्याय के तीन मंत्र में परम अक्षर ब्रह्म के बारे में जानकारी, आठवें अध्याय के आठ नौ दस में उस परम अक्षर ब्रह्म की साधना करोगे तो उसको प्राप्त होगे। आठवें अध्याय के पांच और सात मंत्र में गीता ज्ञानदाता कहता है मेरी भक्ति करेगा मुझे प्राप्त होगा। ये है श्रीमद् भगवत गीता के अंदर यथार्थ ज्ञान और यथार्थ भक्ति विधि। और गीता अध्याय नंबर सोलह के श्लोक नंबर तेईस में कहा कि शास्त्र विधि को त्याग कर जो मनमाना आचरण करते हैं, ये देखिएगा, गीता अध्याय नंबर सोलह के श्लोक नंबर तेईस में दिखाते हैं आपको, तेईस और चौबीस में। गीता अध्याय नंबर सोलह के श्लोक नंबर हम दिखाते हैं आपको तेईस में। जो पुरुष शास्त्र विधि को त्याग कर अपनी इच्छा से मनमाना आचरण करता है, वह न सिद्धि को प्राप्त होता है, न परम गति को और न सुख को ही। अब चौबीस में बताया कि इससे तेरे लिए, सोलह में जाएगा चौबीसवां श्लोक, इससे तेरे लिए कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में कौन से कर्म करने चाहिए भक्ति के, कौन से ना करने चाहिए, शास्त्र ही प्रमाण है। ऐसा जानकर तू शास्त्र विधि से नियत कर्म करने योग्य है, यानी शास्त्रों में जो वर्णित है वही साधना कर, अन्य करेगा तो कोई लाभ नहीं होगा, यूजलेस। अब श्री हंस जी महाराज और उसके सुपुत्र श्री सतपाल जी महाराज और श्री बालयोगेश्वर जी महाराज, प्रेम जी महाराज, वो क्या साधना करते हैं, कौन सा नाम जाप कराते हैं, वो क्रिया बताते हैं। आंखें और कान बंद करके अनहद सुनो और जिह्वा को उलट के तालू पर लगाने की चेष्टा करो, इसको अमृत क्रिया कहते हैं। नाम क्या जाप देते? हंस है, हंस। और इसको कैसे करते हैं? सह अंदर हम बाहर। फिर ये भी ये एक बेतुकी बातें बनाए बैठे हैं कि हंस का उल्टा कर लेता सो हम हो गया। हंस का उल्टा सो हम कैसे होगा? हंस का उल्टा करके देखिए, सह हम सो हम नहीं हुआ, ये तो बेतुकी बातें हैं। और सो हम का कैसे स्मरण के लिए बताते हैं? सो अंदर हम बाहर, ये इनकी पुस्तक में लिखा है। तो इस मंत्र का पूरी गीता जी में कति कितना निर्णय नहीं है, कितना आदेश नहीं है, जिस कारण से या शास्त्र विधि त्याग का मनमाना आचरण करके श्री हंस जी की के हालत हुआ, यह दिखाते हैं। ये देखिएगा, एक पुस्तक है हंस योग प्रकाश, ये इन महापुरुष के कर कमलों से इनका अनुभव है। प्रकाशक है प्रेम नगर आश्रम रजिस्टर हरिद्वार से। ये है प्रकाशक है प्रेम नगर आश्रम रजिस्टर्ड ज्वालापुर रोड हरिद्वार से। इसके सबसे पहले पचास पृष्ठ पर ले चलते हैं आपको। अब आप जी को दिखाते हैं श्री हंस जी किसके पुजारी थे। ये श्री विष्णु जी के पुजारी थे और उनका वो नाम तो वो भी त्याग दिया और एक ऊट पटांग मंत्र जाप करने लग गए। देखिए इसके पचास पृष्ठ पर यही कौन है, यहाँ पचास पृष्ठ है, ये पचास पृष्ठ है इनका। हंस योग प्रकाश। इन्होंने क्या बताया है कि शांत स्वरूप शेष पर शयन करने वाले, नाभि कमल से संसार को बनाने वाले, ब्रह्मा की उत्पत्ति हुई है, ऐसे विश्व को धारण करने वाले, ऐसे लक्ष्मीपति कमल नेत्र सब लोक लोकांतरों के स्वामी श्री हरि को मेरी वंदना है, बारंबार नमस्कार है। इसे सिद्ध हो गया श्री हंस जी और उनके सुपुत्र श्री सतपाल जी और श्री प्रेम जी, जिसको बाल योगेश्वर कहें, ये श्री विष्णु जी के पुजारी हैं। और बचपन में आपने देखा श्री हंस जी कह रहे हैं कि मैं बचपन में भगवान शिव और पार्वती के दर्शन करता था, क्योंकि ये पूर्व जन्म की भक्ति से परिपूर्ण था, इसकी बैटरी चार्ज थी। अब सत साधना ना मिली, शास्त्रों को साधना इन्होंने की नहीं, फिर भी इनके पूर्व जन्म से इनके वचन में भी शक्ति थी। बहुत सा लोगों को प्रभाव पड़ा, लाखों लोग इसके अनुयायी बन गए। और फिर आप क्या दुर्गति हुई, आप किस दिशा में मृत्यु हुई इनकी, ऐसे भगत मरते हैं, फिर धिक्कार ऐसी भक्ति को। पहले ये दिखाते हैं ये क्या जाप बताते थे, ये देखिएगा। ये है हंस योग प्रकाश 220 पृष्ठ पे श्री हंस जी कहते हैं, अभ्यास काल में चलते फिरते सोते जागते सब समय में योगी को हंस मंत्र का जाप करना चाहिए। विधि बताते हैं, उसी से प्राण चलते हैं, वह हम करके बाहर निकाले और सह करके अंदर प्रवेश करता है। ठीक है। और इस तरह हंसो हंसो शब्द के बार बार करते रहने से उल्ट कर सो हम हो जाता है। अब देखो इसकी समझदारी, देखो इन महापुरुषों की, बोला हंसो हंसो करने तो सो हम हो जाता, तो सो हम क्यों ना कर ले, क्योंकि हंस सो हम तो कितना शब्द है ही नहीं। परमात्मा कहते हैं कबीर जी, सो हम शब्द हम जग में लाए, सार शब्द हमने गुप्त छुपाए। तो KABIR SAHIB कहते हैं, बेखों के लक्षर फिरें ये बाणी चोर कठोर, और सतगुर यानी परमेश्वर धाम ना पहुंचेंगे ये चौरासी के ढोर। कबीर परमात्मा की वाणी से निकाल लिया सो हम। हंस शब्द इनका अपना है, इसको अननेसेसरी तरीके से उसको सिद्ध करने की चेष्टा करें कि हंस भी सोहम ही समझ लो। ये तो सिद्ध हो गया कि ये हंस मंत्र देते हैं, फिर ये बाद में इसको सो बाहर हम अंदर करने लगे, ये कोई मंत्र है? व्यर्थ है ये मंत्र। इसलिए परमात्मा कहते हैं अकेला सोहम जाप करने से भी व्यर्थ है। सोहम सोहम जप मरे व्यर्था जन्म गंवाया। इसका अलग से विधि है, किसी और मंत्र के साथ इसका संयोग है जो सतनाम बनता है। ओम और एक जो तत्व मंत्र है वो जोड़ के ये सब एक योग बनता है इसका, वो है यथार्थ भक्ति मंत्र।
अब इन्होंने क्या प्रमाण दिया है कि श्री रामचंद्र जी ने, श्री हंस जी कहते हैं कि भीलनी को ज्ञान दिया वो सही है, तो भीलनी को श्री राम ने क्या ज्ञान दिया, इन्हीं के शब्दों में देखिएगा। ये है भक्ति योग है और पुस्तक है हंस योग प्रकाश और पृष्ठ 130 पे है। कह रघुपति सुन भामिनी बाता, मानो एक भक्ति कर नाता। रघुपति जी कह रहे हैं भीलनी को कि एक भक्ति का नाता मानो। और यहाँ देखो इसने आखिर में इस प्रश्न नंबर 131 पे यहाँ नीचे बताया है, राम भक्ति के ते अधिकारी जिनको सत्संगति अति प्यारी। ठीक है, यहाँ अब कहते हैं पांचवी विधि बताते हुए कहा है मंत्र जप मम दृढ़ विश्वासा। मैं जो कह रहा हूं मेरे इस वचन पर दृढ़ विश्वास करके उस मंत्र का जाप कर। कौन सा? पंचम भजन जो वेद प्रकाशा, जो वेद में भजन यानी मंत्र लिखा है उसका जाप कर, नथिंग एल्स। और ये वाणी भी प्रमाण में ले रहे हैं, वेद में क्या मंत्र है, यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 के मंत्र नंबर 15 में स्पष्ट किया है कि ओम करतो समर किलवे समर करतुम समर। अब फिर देख लो एक बार, इस अज्ञान को हटाने के लिए घना रेग मार मारना पड़ेगा। ये देखिएगा यजुर्वेद है, ये ये कहाँ से प्रकाशित है? प्रकाशक है सार्वदेशिक आर्य प्रतिनिधि सभा, दो बटा पांच महर्षि दयानंद भवन, रामलीला मैदान, नई दिल्ली, दूरभाष इतने महर्षि दयानंद द्वारा इसका अनुवाद है। ये यहाँ से प्रकाशित है। यहाँ देखिएगा, ये है चतवारी अध्याय यानी चालीसवां अध्याय यजुर्वेद, यजुर्वेद के चालीसवें अध्याय का पंद्रहवां श्लोक है। इसमें लिखा है ओम करतो समर किलबे समर और कर्तुम समर, आह, वायु अनिलम अमृतम अथिदम भस्मांतम शरीरम। शरीर नष्ट होगा तेरा तब तक ओम नाम का जाप काम करते करते सिमरन कर, विशेष कसक के साथ सिमरन कर और मनुष्य जीवन का परम कर्तव्य जान कर सिमरन कर, अंत समय तक कर, तब तेरी मुक्ति होगी। अब आपको और भी प्रमाण कर दिया ओम नाम से क्या मुक्ति होती है तो अलग बात है, लेकिन श्री हंस जी श्री रामचंद्र जी के उस ज्ञान को प्रमाण में ले रहे हैं अपनी पुस्तक में, जो भीलनी को निर्देश दिया और उसको सत्य मान रहे हैं। तो वो तो कह रहे हैं पंचम भजन जो वेद प्रकाशा, वेद में जो भजन मंत्र बताया है ओम नाम का, उसका जाप कर। लेकिन अब श्री राम को भी इतना ही ज्ञान था, क्योंकि श्री राम श्री कृष्ण समझो। अब इससे ये सिद्ध हो गया कि श्री हंस जी हंस नाम का जाप के लिए बताया करते थे, और इसके पुत्र श्री सतपाल जी और श्री प्रेम जी यानी बाल योगेश्वर बोलना, जिसको अमेरिका में दुनिया बिगाड़न लग रहा वो, ये तीनों के तीनों शास्त्र विधि कर मनमाना हंस जाप करके और या खेचरी बुजरी मुद्रा करा के, जो कति यूजलेस संत मते में कहीं पर भी प्रमाण नहीं है, जो व्यर्थ है, इसकी साधना करवा के ये अपना भी जीवन नाश कर गए और लाखों करोड़ों जीवों को और बर्बाद कर दिया, उनका भार सिर पर धर लिया। जिस समय श्री हंस जी की मृत्यु हुई उस समय इनका बड़ा पुत्र पंद्रह वर्ष के थे श्री सतपाल जी, और ये मंसूरी में पढ़ रहे थे। और श्री हंस जी क्या दिल्ली में मृत्यु होगी, एकदम इतना भयंकर बुखार बना। उस समय इनका छोटा पुत्र आठ वर्ष का था, जिसको प्रेम कहते हैं, जो अमेरिका में दुनिया बिगाड़ने लग रहा है। उस समय वो देहरादून की कोठी में अपनी माँ के साथ था, आठ वर्ष का। इसकी मृत्यु दिल्ली में होगी अचानक, सब दवाइयाँ फेल होगी और करा करा के इसकी मृत्यु हुई। वात रोग से पीड़ित था, घुटना में इसका दर्द रहा करता था। अपने आत्माओं सन उन्नीस सौ में इनका जन्म हुआ। उन्नीस सौ तेईस में इन्होंने दीक्षा प्राप्त की। किससे? उस पथ भ्रष्ट संत के जा फंसी पुण्यात्मा, जिसने अपना नाश करा, जीवन का इसको बर्बाद कर दिया। ये पहले ओम नाम का जाप करते थे श्री हंस जी, स्वयं प्रमाणित करते हैं। इसका वो ओम नाम भी छुटवा दिया, तो उससे जाप करता रहता, कुछ तो लाभ मिलता, वो भी बैठा बैठा दिया और बहका दिया अंदर लो करके, अंदर शब्द सुनो, प्रकाश देखो। प्रकाश तो ये काल का है, और ये परमात्मा को निराकार बताते हैं, केवल ज्योति मानते हैं। और वेदों में प्रमाण है कि परमात्मा नर आकार है, साकार है, सतलोक में रहता है, वहां से चल कर आता है। अब पहले ये दिखाते हैं कि इस गलत साधना के करने से इस हंस जी की क्या दशा हुई। अंत समय सन उन्नीस सौ तिरसठ में चालीस वर्ष की साधना जो ये करते रहे और अन्य को बताते रहे, और वर्तमान में जितने भी इनके अनुयायी हैं, इन दोनों इनके पुत्रों के पास, वो यही साधना कर रहे हैं। और वही साधना, वही भक्ति श्री हंस जी ने चालीस वर्ष की, और चालीस वर्ष की साधना के बाद इसके अंदर खुद भूत प्रवेश हो गए, ये स्वयं प्रेत बाधा से पीड़ित हो गया। धिक्कार है फिर ऐसी भक्ति से।
अभी आपने सुने जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, SATLOK ASHRM बरवाला, जिला हिसार, हरियाणा के विचार। और आइए अब जानते हैं हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग, दिल्ली के विचार।
महाराज जी, जब पूजा की विधि बताते हैं, श्रीमद् भागवत गीता में ये वर्णित है, ये चीज़ क्या?
ये मैंने इसलिए आपको श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ कहा कि शास्त्रों के आधार पर, जो शास्त्रों में लिखा है उसके आधार पर सदगुरु ज्ञान देते हैं, शास्त्रों द्वारा प्रतिपादित, इसलिए उनको श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ कहते हैं।
अब हम जानना चाहेंगे कि आपके इष्ट देव कौन है?
हमारे इष्ट देव जो हैं हमारे सदगुरु हैं, जिन्होंने हमको ज्ञान दिया और उन्हीं में हम श्रद्धा और निष्ठा रखते हैं। सदगुरु हमारे हंस जी महाराज, हमारे जो सदगुरु जो हमारे ज्ञानी गुरु हैं, वैसे तो गुरु की परंपरा बड़ी अर्वाचीन परंपरा है, पर वो हमारे इष्ट देव।
अभी आपने सुने हंसादेश पंथ के प्रमुख संत श्री सतपाल जी महाराज, पंजाबी बाग दिल्ली के विचार। और आइए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज, SATLOK ASHRM बरवाला, जिला हिसार, हरियाणा के विचार।
और जैसा कि श्री सतपाल जी महाराज अपने सदगुरुदेव अपने सतगुरुदेव श्री हंस जी महाराज को इष्ट देव मानते हैं, उनके सतगुरुदेव जी की क्या दशा हुई, कृपा देखिए उन्हीं के द्वारा लिखी पुस्तकों में। ये देखिएगा अमृत के कलश श्री हंस जी महाराज, ये कहाँ से प्रकाशित है? संपादक हैं Chamanlal Tandon, M A M A M Ed, Delhi विश्वविद्यालय। प्रकाशक है मानव उत्थान सेवा समिति, प्रधान कार्यालय दो बटा बारह पंजाबी बाग, नई दिल्ली से। और यहाँ से ये छपा है Rajeshwari photo setters private limited, दो बटा बारह पंजाबी बाग, नई दिल्ली से। इसके इकसठ पृष्ठ पर हम ले चलते हैं आपको। सन 1922-23 में श्री हंस जी को उपदेश हुआ और 1923 में गुरु महाराज जी ने उन्हें उपदेश देने की आज्ञा दे दी। उपदेश प्राप्त करने के पश्चात श्री महाराज जी ने गुरु महाराज की शरण में रहकर उनकी आज्ञा अनुकूल साधना एवं प्रचार में अपने जीवन को लगा दिया। उपदेश के पश्चात श्री महाराज जी ने अपने गांव के पास उत्तराखंड की तपोभूमि में कई वर्ष तक कठोर तप और भजन किया। यह है किसी संत ग्रंथ में कठोर तप करने का, गीता जी मना किया उनको, भजन किया। मानव उत्थान सेवा समिति श्री सतपाल जी महाराज की प्रेरणा से हंस स्मृति में वहां एक स्मारक बनाने का फैसला कर चुकी है। कठोर तप किया। अब दिखाता हूं आपको ओए श्रीमद् भगवत गीता, हम श्रीमद् भगवत गीता पर आ गए अब अध्याय नंबर सत्रह का और श्लोक नंबर ये पांच में, पांच में क्या कहा है कि जो मनुष्य शास्त्र विधि से रहित केवल मन माना कल्पित घोर तप को तपते हैं, ओह, वे दंभ और अहंकार से युक्त, कामना, आसक्ति और बल के अभिमान से भी युक्त हैं। छठे में कहा है कि शरीर रूप से सतीत भूत समुदाय को और अंतःकरण सतीत मुझ परमात्मा को भी वो करस करने वाले, दुखी करने वाले अज्ञानियों को असुर स्वभाव के जान। अब क्या बताया है कि जो मनमाना साधना और कठिन घोर तप करते हैं उनको तो राक्षस स्वभाव के जान, और वो जनता के नाश के लिए ही उत्पन्न होते हैं। ये देखना इसी सत्रहवें अध्याय का यह बताया है, अध्याय नंबर सोलह के अब हम श्लोक नंबर नौ को पढ़ेंगे। है इस मिथ्या ज्ञान को अवलंबन करके जिनका स्वभाव नष्ट हो गया है तथा जिनकी बुद्धि भी मंद है, वे सबका अपकार करने वाले कुकर्मी मनुष्य जगत के नाश के लिए ही समर्थ होते हैं, प्रभवंती माने उत्पन्न होते हैं। अब ये मिथ्या ज्ञान को अवलंबन करके ये पूरा पंथ चला रहे हैं। शास्त्र विधि गीता अनुसार साधना ना करके अपना मन कल्पित हंस जाप दे रहे हैं, कठोर हठ योग घोर तप को तपते हैं। इसके विषय में गीता जी में जो कहा वो आपको दास ने सुना दिया। अब देखिएगा, हम फिर आते हैं इसी अमृत के कलश, इन्हीं की पुस्तक है, इसको हम फिर पढ़ते हैं। इसके इकसठ पृष्ठ पर हम आ गए हैं। सन उन्नीस सौ बाईस तेईस में महाराज जी को उपदेश हुआ, यानी उस संत से, और उन्नीस सौ छब्बीस में गुरु महाराज ने उनसे उपदेश देने की आज्ञा दे दी तीन वर्ष बाद। उपदेश के पश्चात श्री महाराज जी ने, हंस जी ने अपने गांव के पास उत्तराखंड की भूमि में कई वर्ष तक कठोर तप किया, भजन किया, खाक भजन किया, ओम नाम तो छोड़ दिया है, और हंस ह स ह स ये जाप करने लगे। खाक तप किया, खाक भजन किया इसने। गौर तप की कहा लिखा है, चलते फिरते उठते बैठते गीता में प्रमाण है, और सूक्ष्म वेद में परमात्मा ने कहा नाम उठत नाम बैठत नाम सोत जागवे, नाम खाते नाम पीते नाम सेती लागवे। नाम कौन सा, वो नाम भी सही हो। इन साधनाओं के करने से श्री हंस जी महाराज की क्या दशा हुई। उन्नीस सौ तिरसठ में इनमें भूत बढ़ गया, भूत प्रेत प्रवेश हो गया, प्रेत बाधा से पीड़ित हो गए ये खुद। अरे भक्ति करने वाले पर भूत अटैक कर दे, बाहर में जाओ इसी भक्ति, फिर खा क्या भक्ति इनकी। और फिर उसके चौराहे की पूजा करवाई उसका भूत उतारने के लिए हंस जी का। ले दिखाता हूं आपको तीन सौ तिरासी पृष्ठ पे, ये देखिएगा, इसी अमृत के कलश पुस्तक तीन सौ तिरासी पृष्ठ पे यह दया परमात्मा की इनकी पोल खुलवा दी। उन्नीस सौ तिरसठ में, उन्नीस सौ तेईस में नाम लिया। चालीस वर्ष की साधना के उपरांत इसकी क्या दुर्दशा हुई देखो। उन्नीस सौ तिरसठ में कुछ लोगों ने महाराज जी पर झूठे मुकदमे कर दिए, नाना प्रकार के झूठे इल्जाम उन पर लगा दिए गए। श्री महाराज जी को कचहरी में बुलाने के लिए एवं उनका निरादर करने के लिए, मानहानि करने के लिए बहुत से षड्यंत्र रचे गए। श्री महाराज जी उन दिनों बम्बई में थे। श्री महाराज जी को कचहरी में न जाना पड़े इसके लिए उनको अस्पताल में भर्ती करा दिया गया। जब महाराज जी ने कहा कि तुम मुझे अस्पताल क्यों दाखिल कर रहे हो, तो कहा कि महाराज जी आपके नाम से सम्मन जारी किए गए हैं और आपको दिल्ली कोर्ट में बुलाया है। महाराज जी ने कहा कि लेकिन मैं बीमार तो हूँ नहीं, नहीं तो झूठ ही होगा, और जब डॉक्टर आएंगे मुझे देखेंगे तो कहेंगे कि इन्हें तो कुछ भी नहीं है, मैं झूठा पड़ जाऊंगा। सुबह महाराज जी को भर्ती किया गया और शाम को डॉक्टरों ने आकर महाराज जी को देखना था। जैसे ही महाराज जी लेटे तो महात्मा रामानंद जी भी साथ ही कमरे में, उसे कमरे में नीचे लेट गए। इनका सेवक था एक रामानंद। एक दो घंटे पश्चात महात्मा रामानंद जी सो रहे थे। उन्होंने हाय हाय की आवाज सुनी। वे उठे और महाराज जी से पूछा, क्या बात है महाराज जी? महाराज जी की जीभ निकल रही थी, आंखें लाल हो रही थी और जिस्म भट्टी की तरह जल रहा था। महात्मा जी कहते हैं कि मैं घबरा गया, वो रामानंद कहे, और भागा भागा सिस्टर के पास गया और कहा कि महाराज जी की तबीयत अचानक खराब हो गई, खराब हो गई। डॉक्टर आए, उन्होंने महाराज जी का तापमान देखा तो एक सौ चार बुखार था। अब पुण्य आत्माओं एक सौ चार बुखार भी हो जाए, जीभ निकला कर आदमी की, लाल आंख हो रही, इसमें भूत आ गया, भूत। इसका गुरुजी भी भूत बन रहा था। इसने याद करा अकब के बनेगी। इसके दुख ने देख कर जैसे कई भूत कहते हैं ना, मेरा बेटा दुखी था, मैं जाता आ गया इसमें, ये रोया करता, <laughs> उस समय बैठ कर बोल रहा भूत। अब वो इसका गुरुजी आ बढ़िया इसमें, क्योंकि दूसरी आत्मा दूसरे में प्रवेश करे उसका बुरा हाल हो जाया करे, चाहे कुछ भी हो। तो इसकी जीभ निकल गई, आंखें लाल हो गई, एक सौ चार बुखार हो गया। अब देखो उसने क्या देखा कि हाय हाय की आवाज सुनी, महात्मा रामानंद उठे, पूछा क्या बात है महाराज जी? महाराज जी की जीभ निकल रही थी बाहर न, आंखें लाल हो रही थी और जिस्म भट्टी की तरह जल रहा था। फिर वो आए डॉक्टर, 104 बुखार था, सारी रात बेचैनी से काटी। डॉक्टर से कहा कि इनको दिल्ली जाना है, अब 384 पे इनका तो सम्मन आया हुआ है। डॉक्टर ने कहा कि इस हालत में ये दिल्ली नहीं जा सकते। झट डॉक्टर ने मेडिकल सर्टिफिकेट दे दिया। महाराज जी की तबीयत लगभग एक महीने के लिए खराब रही, एक महीना दुखी रहे ये। हम सब लोग अब घबरा गए। कभी बुखार इतना तेज हो जाता था कि महाराज जी की आंखें एकदम लाल हो जाती थी। जब कुछ दिनों के बाद महाराज जी होश में आए, बेहोश हो गया था वो, वो भूत रहता था इसमें। तो महात्मा रामानंद ने कहा कि महाराज जी आप तो अच्छे भले सो रहे थे, यह एकदम आपको क्या होगा, इतनी आपकी हालत कैसी खराब होगी। तो महाराज जी ने कहा कि मैं लेटने लगा तो मैंने कहा हे गुरु महाराज, अब तो मेरी लाज आपके हाथ में है, ये लोग झूठे मुकदमे बनाकर मुझे कचहरी खड़ा करना चाहते हैं, मैं बीमार तो हूँ नहीं, ये लोग झूठा मेडिकल सर्टिफिकेट भेजेंगे, यह तो झूठ ही होगा। बस ऐसे ही ये मन में आया और मैं लेटा तो मुझे बुखार चढ़ना शुरू हो गया। उसी से आज मेरी यह हालत हो गई। गुरु महाराज जी ने मेरी लाज रखी और सचमुच मुझे बीमार कर दिया। <laughs> वाह रे देवता, गुरु महाराज बीमार कराया करें स्वस्थ कराया करें। अकल देखो इनकी। इसने याद कराया, वो भूत आ गया, इसमें बढ़ गया और काट दी जीभ बाहर ने इसकी बुरा हाल कर दिया। एक महीने तक रखी बिरान बैठी इसकी। आगे देखो क्या हालत है इसकी, पढ़ो अच्छी तरह इसकी रामायण। कुछ प्रेमियों ने कहा कि शायद लोगों ने जादू टोना कर दिया है। महाराज जी कभी कभी पीड़ा में कराते थे, हाय मैं मर गया, बहुत कमजोर हो गया। एक गुजराती बाई एक पंडित को लाई जो ऊपरी हवा का इलाज करता था, भूत का डनिया बुलाया फिर संत के लिए। उसने महाराज जी को देखकर कहा कि अरे इनको तो किसी ने कुछ कर दिया है और ये तभी ठीक होंगे जब इनकी नजर उतारी जाए और चौराहे की पूजा की जाए। पंडित जी ने एक मंत्र बताया जो नजर उतारते समय बोला जाएगा। सारी सामग्री मंगाई <laughs> चौराहा पूजन की और पंडित जी को उसकी दक्षिणा दे दी गई। और महात्मा रामानंद जी जो स्वयं ब्राह्मण परिवार के हैं, उन्होंने इस कार्य को अपने हाथ में लिया। लगभग 5-7 प्रेमी वहां पर थे। रात के 12 बजे उस सामग्री को एक कलश में रखकर चौराहे में रखना था, एक मटके में घड़े में रखकर चौराहे पर रखना था। रामानंद जी ने नजर उतारने के बाद कहा कि कौन मेरे साथ चलेगा। झाड़ा ला के अब गुरु जी के और चेला झाड़ा लावे। <laughs> वाह रे देवताओं, आप भी पार होगे और औरन भी करोगे। अब देखिए आगे क्या होता है। रात के बारह बजे उसे सामग्री को कलश में रखकर चौराहे पर रखना था। रामानंद जी ने नजर उतारने के बाद अपने गुरु की नजर उतारी, चेले ने झाड़े झपटे करे, कहा कि कौन मेरे साथ चलेगा। तभी सभी भयभीत हो रहे थे, ये इनके चेले भूता भी डर रहे हैं तरह के जो भैया। अंत में उन्होंने डांट कर कहा कि अरे डरते क्यों हो, मैं भी तो चल रहा हूं। रामानंद ने धमकाए हुए, क्या भूत हमें खा लेगा? <laughs> इसका मतलब भूत तो था ही उसमें, क्या भूत हमें खा लेगा? अंत में उन्होंने एक दूसरे महात्मा को तैयार किया। घन घोर वर्षा हो रही थी, तेज हवा चल रही थी। जैसे ही महात्मा जी कमरे से बाहर निकले, उस भूत ने लेकर तेज आंधी से दरवाजे की इतनी आवाज की, दरवाजे ने इतनी आवाज की, हवा के अंदर जाने से महाराज जी तीन सौ पचासी में महाराज जी जोर से चिल्लाए, गुरु जी पारे कल की। तो रामानंद जी भी कांप उठे, वो चेला झाड़े लानिया भी डर गया, वह भी तो उठे और मन में यह ख्याल आया कि वापस कमरे में चलें, लेकिन फिर धैर्य बांध कर और नाम का नाम खाक था थोड़ा थोड़ा, नाम का स्मरण करते हुए उस चौराहे की तरफ उस कलश को उठाए हुए चल रहे थे। दूसरे महात्मा छाता लिए चल रहे थे। चौराहे में रखकर जैसे ही पंडित जी ने बताया था पीछे मुड़ाए। अब हो गया काम। अब चालीस वर्ष की साधना के बाद और गुरु जी में प्रेत बाधा होगी, औरों का खा कल्याण करेंगे ये, क्योंकि सारी साधना शास्त्र विरुद्ध की जो गीता में प्रमाण है कि वह ऐसी साधना करेगा उसको ना तो सिद्धि हो। शास्त्री जी को त्याग कर मनमाना आचरण करते हैं सोलहवें अध्याय के तेईस चौबीस श्लोक में, ना उनकी मोक्ष हो, ना उनकी कोई सिद्धि प्राप्त हो, ना उनकी कोई गति हो, तो और क्या हो, भूता बनेगा फिर वो यही गति होगी उनकी, हंस जी की हुई। अब इनकी मृत्यु कैसे हुई, अब यहां से शुरू करते हैं हम। सन उन्नीस सौ तिरसठ में तो इसमें भूत प्रवेश हो लिया। उन्नीस सौ छियासठ में इनकी थोड़ी सी कहानियां सारी सुना दूं। ये देखिएगा महानिर्वाण, ये है अमृत के कलश पुस्तक हम पढ़ रहे हैं इनकी।
महानिर्वाण। अठारह जुलाई उन्नीस सौ छियासठ का दिन था और छब्बीस बटे उनहत्तर शक्ति नगर दिल्ली की कोठी में सन्नाटा छाया हुआ था। ऐसा लगता था जैसे महामौन अवतरित होकर कोठी के प्रवेश द्वार पर पहरा दे रहा हो। पूरी कोठी में केवल एकमात्र बिजली का बल्ब टिमटिमा रहा था। पूछने पर पता चला कि पूज्य गुरुदेव योगी राज हंसराज जी महाराज अत्यधिक अस्वस्थ हैं और प्रेमी भक्तों को दर्शनार्थ आने की आज्ञा नहीं है। हल्के से कराने की आवाज आ रही थी, बाबा बाबा। बाहर से ही प्रणाम करके निराश घर लौटा। अच्छा आगे देखो, ये अठारह पृष्ठ पे, इसी के अमृत के कलश पे। महाराज जी इतने अस्वस्थ हो गए, अभी दो दिन पहले ही वह देहरादून से अलवर जाने के लिए दिल्ली पधारे थे। हमने दर्शन किए, तब भी कह रहे थे कि तबीयत खराब है। सवेरे यह समाचार मिला कि महाराज जी ने अपना पार्थिव शरीर त्याग दिया है। अब उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को प्रातः तीन बजे ब्रह्म मुहूर्त में उन्होंने महाप्रयाण कर और ज्योति में ज्योत समा गई। अब यहाँ देखो, इसका पूरा निश्चय दिया है कि उन्नीस पृष्ठ पे सत्रह जुलाई प्रातः अलवर के लिए रवाना हो गए। वहां दो दिन का सत्संग प्रोग्राम अलवर के प्रेमियों ने रखा हुआ था। दिल्ली के भी कई प्रेमी जी महाराज का सत्संग सुनने के लिए अलवर गए थे। अलवर दिल्ली से लगभग सौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। गर्मियों में लगभग हर वर्ष महाराज जी राजस्थान के सत्संग दौरे के लिए जाया करते थे। अब यहाँ देखेंगे, अब क्या था, शाम होने लगी, सत्संग पंडाल में श्रोतागण की भीड़ बढ़ने लगी। संत महात्माओं के भजनों की ध्वनि से वातावरण भक्ति भाव से भरने लगा। कुछ विरोध करने वाले लोग भी सत्संग पंडाल में बैठे हुए थे। महात्माओं के सत्संग होने लगे, लेकिन बहुत देर तक जब श्री महाराज जी स्टेज पर नहीं पधारे तो विरोधी लोगों की आवाज आने लगी कि श्री महाराज जी को बुलाओ, कहाँ छुप गए हैं, श्री हंस जी महाराज स्टेज पर क्यों नहीं आ रहे हैं। अलवर के प्रेमी महाराज से बार बार प्रार्थना कर रहे थे कि महाराज जी थोड़ी देर के लिए स्टेज पर पधारें। अलवर के एक भक्त ने कहा कि अगर आप स्टेज पर नहीं गए तो हमारी नाक कट जाएगी। श्री महाराज जी ने कहा कि अरे भक्त, अपनी नाक रखने के लिए मिथ्याभिमान के लिए मुझे क्यों कष्ट दे रहा है? देख नहीं रहा कि मेरा शरीर भट्टी की तरह जल रहा है। वो फिर बीमार हो गए सचमुच, जब तक भूत बढ़ रहा था उसमें। अब बीस पृष्ठ पे उन्नीस पढ़ लिया। सत्संग समाप्त हुआ। श्री महाराज जी सत्संग में नहीं पधार सके, तबीयत बहुत खराब हो गई थी। सभी को सोता हुआ छोड़कर अठारह जुलाई को श्री महाराज जी वापस दिल्ली आ गए। यद्यपि प्रार्थना की गई कि आपको देहरादून ले जाया जाए, इनकी पत्नी और छोटा बेटा था, वहां आपका इलाज और सेवा शुश्रूषा ठीक ढंग से हो सकेगी, लेकिन महाराज जी ने सिर हिला दिया और दिल्ली ले जाने के लिए संकेत दिया।
शक्तिनगर कोठी में जिस कमरे में गुरुदेव पहले ठहरा करते थे उसमें न ठहर कर बाहर वाले कमरे में ठहरे, जहां साधारणतः श्री महाराज जी के ज्येष्ठ पुत्र बाल भगवान यानी श्री सतपाल जी दिल्ली पधारते थे तो ठहरते थे। बुखार और तेज होता जा रहा था। महाराज जी श्री माता जी को बुला लें, किसी ने कहा। कोई डॉक्टर लाएं या आपको देहरादून ले चलें। सेवकों ने प्रार्थना की, नहीं। उत्तर दिया, नहीं, किसी को ना बुलाओ, जाओ बाहर जाकर बैठ जाओ, मेरे पास कोई ना आवे, सभी चले जाओ। फिर भी सलाह करके डॉक्टर बुलाया गया और डॉक्टरों ने जांच करके पश्चात दवा दी। दवा का कोई असर नहीं हुआ, बुखार और तेज होता चला गया। सिर पर बर्फ की पट्टी लगातार रखी गई, लेकिन तापमान नीचे आने का नाम नहीं ले रहा था। ऐसा लगता था कि बाह्य उपचारों से कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि श्री महाराज योग मुद्रा में पहुंच गए, बेहोश हो गया, उस सन्निपात की जरूरत है, ऐसा भयंकर रोग हो गया। बुखार में दवाई काम करना बंद कर गई। जब तक इन्वर्टर की बैटरी पूर्व की चार्ज होती है तो उससे पंखे भी चलते हैं, बल्ब भी जगते हैं, भले ही उसमें चार्जर ना ला रखा हो। और जब वो पिछले उसका जो अक्षमता समाप्त हो जाएगी, बैटरी खत्म हो जाएगी, डाउन होगी, फिर एकदम सब सुविधाएं खत्म हो जाती हैं। वही दशा श्री हंस जी महाराज, जो श्री बालेश्वर श्री प्रेम जी तथा श्री सतपाल जी महाराज के पूज्य पिताजी और पूज्य गुरुदेव हैं, और वही साधना ये स्वयं कर रहे हैं श्री सतपाल जी और श्री बाल योगेश्वर श्री प्रेम रावत जी, और उनके अनुयायियों से कर और करा रहे हैं। तो यही दशा इन सब की होगी। अब देखते हैं इनके सत्संगों में श्री सतपाल जी ये इसी मोटी मोटी ये नगों की गुट्ठी पहरे पत्थरा की, इन पत्थरा की अपनी मोक्ष चाहेंगे। तो पुण्यात्माओं, जहां भक्ति नहीं है तो ये अटंबर चला करें, अंत में आप भी दुखी, अपना जीवन नाश और करोड़ों का और जीवन नाश कर दिया। दास का उद्देश्य किसी की निंदा करना नहीं, एक सतमार्ग दर्शन करना है, उनके हित में है। भले ही उनको एक बार बुरा लगे, लेकिन सदा का सुख होगा उन लोगों को। अब जैसे एक असली और नकली नोट बनाए थे, किसी ने नकली नोट छाप दिए, किसी व्यक्ति ने धोखा देने के लिए जनता को। सरकार को पता लगा कि ओरिजिनल और डुप्लीकेट दोनों साथ साथ टीवी में दिखाए थे। यदि कोई ये कहे कि सरकार आलोचना कर रही है तो या तो उसने कि मैं भांग भूंग पी रखी होगी, वो बकवाद कर सके ऐसी। लेकिन सरकार एक महापरोपकार कर रही थी, लाखों लोग बच गए उनके लुट जाने से। तो यही प्रयत्न दास कर रहा है। हमारे सदग्रंथ ओरिजिनल नोट हैं, आईएसआई मार्क है। और इन महापुरुषों का अनुभव आपके उनके से तुलना कर रहा हूं, ये इसके विरुद्ध है तो यूजलेस है। ये आपके समक्ष है। ये सारा उस शास्त्र विधि त्याग कर बनवाना आचरण था, और जिस कारण से श्री हंस जी की क्या दशा हुई और क्या करें, समझदार को संकेत तब तेरा उसे, इसी से समझ जाना चाहिए। बोलो सतगुरुदेव।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर,
सत साहिब जी, सत साहिब
क्या नाम है आपका?
जी। मेरा नाम दयाल सिंह रावत है। मैं जनपद पौड़ी गढ़वाल का रहने वाला हूँ और यहाँ देहरादून में निवास करता हूँ। मैं पुलिस विभाग में सर्विस करता था, अब रिटायरमेंट हो गया हूँ। 2008 में लिख करके रिजाइन दे दिया था।
संत रामपाल जी महाराज से आपने नाम दीक्षा कब ली?
जी, मैंने 19 दिसंबर 2011 को संत रामपाल जी महाराज जी से नाम उपदेश लिया।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
जी सर, देवी देवताओं की पूजा करता था जो हमारी परंपरा से चली आई थी। और उसके बाद सन 2003 में मैं सतपाल महाराज जी से नाम उपदेश लेकर के सात साल उनके साथ जुड़ा रहा।
सर, संत रामपाल जी महाराज से आपने नाम दीक्षा कब ली?
सर, मैंने 19 दिसंबर 2011 को संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा ली है।
सर, संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
जी, मैं उन्नीस सौ तिरानवे में जो है अपने माता पिताजी को एक अपने सहयोगी के साथ में चार धाम उत्तराखंड के लेके गया था। उसमें हमने चारों धाम यात्रा की थी, बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री।
सर, आप पुलिस डिपार्टमेंट से रिटायर्ड हैं, तो आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए? क्योंकि संत रामपाल जी महाराज तो आज जेल में हैं।
सर, मैं 2009 में वहाँ जब रिटायरमेंट आया था तो उसके बाद दो साल में ऐसे ही अपने संत सतपाल महाराज जी के साथ जुड़ा रहा। 2011 में मुझे एक आ, संत रामपाल जी महाराज की किताब मिली। वो मैं अपने घर के पास एक पंडित जी रहते थे, मंदिर में हैं, उन्होंने मेरे को एक भक्ति सौदागर का संदेश पुस्तक दी थी। मैंने उसे पढ़ा और एक हफ्ते में मैंने उसे पढ़ करके जब इस नंबर नंबर दे रखे थे उस किताब में भक्तों को जो लाभ हुए थे उन नंबरों पे मैंने कांटेक्ट किया। वहाँ से पर मेरे को बताया कि हाँ ये बात सही है, आप उनसे नाम दीक्षा ले लीजिए। फिर मैंने SATLOK ASHRam करौथा का नंबर था उसमें वहाँ फ़ोन किया। वहाँ हिंसार का पता पूछ करके और हिंसार जा कर के बरवाला में संत रामपाल जी महाराज से उपदेश ले लिया।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आपने कई तीर्थ भी किए और हंसा देश वाले पंथ सतपाल जी महाराज को भी आपने लगभग सात से आठ साल गुरु बनाकर रखा, तो इन सब भक्ति साधनाओं से क्या आपको कोई लाभ भी मिले?
जी सर, लाभ तो कुछ नहीं हुए और लाभ के विषय में कुछ जानते भी नहीं थे। यही सुना था हमने लोक वेद में कि जो कर्म में लिखा है वही भोगना पड़ेगा, इसलिए हमने ज़्यादा इन चीज़ों पर गौर भी नहीं किया। लेकिन जब संत रामपाल जी महाराज के शरण में आए तो तब हमको ये पता चला कि वास्तव में भक्ति करने से कुछ लाभ होता है और क्यों भक्ति करनी चाहिए, इसके विषय में हमें तभी पता चला जब हम संत रामपाल जी महाराज के शरण में आए।
सर, संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से आपको ये पता चला कि भक्ति करने से लाभ प्राप्त होते हैं, तो क्या संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको कोई अनुभव या लाभ भी मिले?
जी सर, सर्वप्रथम तो मेरे को आध्यात्मिक ज्ञान का पता चला और संत रामपाल जी महाराज के शरण में आने से कि मनुष्य का जो मूल कर्तव्य है वो मोक्ष मार्ग है और मोक्ष जो है सच्चे गुरु से ही हो सकता है और वो कहाँ है ये हमारे सभी शास्त्रों में प्रमाणित है। ये हमको तब पता चला जब हमने संत रामपाल जी महाराज का ज्ञान समझा। 2010 में हमारे बड़े लड़के की शादी हुई थी। 2012 तक उनके कोई संतान नहीं हुई थी, तो हमारे धर्मपत्नी ने जो उस समय ज्ञान नहीं ले रखे थे, उन्होंने मेरे से कहा कि आप संत रामपाल जी महाराज के शरण में हैं, आप उनसे क्यों नहीं प्रार्थना कर लेते हैं। तो मैंने मन ही मन प्रार्थना करी कि हे परमात्मा, हे संत रामपाल जी महाराज, आप तो सब कुछ कर सकते हैं, आप हमारे बच्चे को हमारे घर में भी एक बच्चा दे दीजिए। तो हमने उन्हीं के नाम से फिर एक पाठ करवा दिया और पाठ प्रसाद ला करके मैंने पूरे परिवार में दिया, बहू को भी दिया और उसी दिन से जो है परमात्मा ने हमें एक कन्या 2013 में दे दी। उसके बाद मेरा छोटा लड़का जो था 19 बरस का था, 19 बरस से जो है वो भर्ती की ट्राई करता रहा। 3-4 बार वो जो है मेडिकल में आकर के फेल हो जाता है क्योंकि उसके पैरों के तले एकदम फ्लैट था। तो पुलिस की भी उसने ट्राई की और आर्मी की भी उसने ट्राई की, लेकिन वो उसी पैरों के तलवे की वजह से जो है फेल हो जाता था मेडिकल में। फिर मैंने जब 23वें साल उसका लग गया, लास्ट साल था, फिर मैंने परमात्मा से अरदास की थी, हे परमात्मा, अपने बच्चों को भी जो है इस मार्ग में आने से पहले मैं आपसे प्रार्थना करना चाहता हूँ कि इसको भी जो है सरकारी नौकरी दीजिए, इसके साथ के सब हो गए। परमात्मा ने मेरी सुनी और उसको पुलिस की जगह आर्मी में उसको सेलेक्ट कर दिया। मैं उस परमात्मा का, संत रामपाल जी महाराज का बहुत आभारी हूँ, जिन्होंने मतलब मेरी हर पुकार सुनी। और 2015 में जो है मेरे बड़े लड़के का उस सुबह नाश्ता करके घर से गया था ड्यूटी में, वहीं पुलिस लाइन देहरादून में सर्विस करता था। घर से नाश्ता करके घर गया, वहाँ ड्यूटी पे गया और एक घंटे बाद मेरे को फ़ोन आ गया कि आप तुरंत हॉस्पिटल आ जाओ। मुझे ये पता नहीं था, मैंने सोचा था गाड़ी चलाता है, एक्सीडेंट वगैरह हो गया होगा कुछ, लेकिन वहाँ पर जा कर के जब पता चला कि वो हार्ट वह स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल में जा रखा, भर्ती हो रखा।
फिर वहाँ एक उन्हीं के जिसके साथ वो ड्यूटी करते थे, उन्हीं के एक एस क्यू एम थे, उन्होंने जो है उसको भर्ती करवाया और फिर उन्होंने मेरे को बताया कि इसको अटैक पड़ गया। तो उस समय तो मुझे इस बात का पता नहीं चला, लेकिन बाद में मैं परमात्मा की वाणी में सुना करता था कि परमात्मा अपने बच्चों को जो है रक्षा करते हैं। जैसे परमात्मा ने मेरे साथ प्रमाणित करके दिखा दिया और मेरे बच्चों को जीवन दान दे दिया। मेरे को हम सवा पाँच लाख रुपए खर्चा होना था, पता नहीं परमात्मा ने संत रामपाल जी महाराज की कृपा से कहाँ से वो पैसे आए, मुझे खुद पता नहीं था। छोटा लड़का मेरा आर्मी में था, मैंने उसको खबर तक नहीं की कि बेटे ऐसा ऐसा हो गया। और मुझे जो है पैसों की भी इतनी सुविधा मिल गई, पता ही नहीं चला कि कहाँ से आए ये पैसे। और बड़ा लड़का तो पड़ा ही था बेड पे, उससे भी मैंने एक पैसा नहीं लिया था। और एक हफ्ते के अंदर पाँच लाख रुपए मैंने अस्पताल में पूरे कर कर वहाँ कर दिए। लड़का भी ठीक हो गया और आज परमात्मा की रजा से सब कुशल है। और मैं उन संत रामपाल जी महाराज का आभारी हूँ और कर प्रार्थना करता हूँ, हे परमात्मा अपने दास पर इसी तरह दया करते रहे।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए, लेकिन पहले आप हंसा देश वाले पंत सतपाल जी महाराज के यहाँ थे, वहाँ आपको ये भी नहीं मालूम था कि परमात्मा ऐसे कोई लाभ भी देता है। तो जो श्रद्धालु आज आपको देख रहे हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहोगे?
मैं संदेश देने लायक तो नहीं हूँ, लेकिन संत रामपाल जी महाराज की तरफ से विनय निवेदन करना चाहता हूँ कि हे मानव, परमात्मा की वाणी में लिखा है, मानुष जन्म दुर्लभ है, मिले न बारंबार, और जैसे तरबर से पत्ता टूट गिरे फिर लगता न बहुत डार। ये मानव का जीवन बड़े भाग्य से मिला है और ये केवल परमात्मा की भक्ति के लिए मिला है और अपना मोक्ष मार्ग के लिए मिला है। और आप इस ज्ञान को एक बार संत रामपाल जी महाराज के ज्ञान को समझें और उनकी शरण में आकर के अपने जीवन का कल्याण करें। यही मेरी सबसे विनती है, प्रार्थना है, और अपना उद्धार कराएं।
सर, पहले आपने हंसादेश सतपाल जी महाराज को गुरु बनाया, बाद में आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली, लेकिन आज बहुत सी दुनिया है जिसने एक गुरु बनाया हुआ है। वो ये कहते हैं कि एक बार गुरु बना लिया तो दोबारा गुरु नहीं बनाना चाहिए। उन सब के लिए आप क्या संदेश देना चाहोगे?
ये कबीर वाणी में परमात्मा ने स्वयं कहा है कि जब तक मिले गुरु न साचा, गुरु करो मिलकर दस पांचा। तो ये हमारे आज तक जितने भी गुरु मिले थे इनको कोई आध्यात्मिक ज्ञान का पता तो है नहीं। तो इसलिए जो है, जैसे एक डॉक्टर के पास जाते हैं हम, हमारा कोई शारीरिक रोग ठीक नहीं होता तो हम तुरंत दूसरे डॉक्टर के पास भागते हैं। ठीक इसी प्रकार ये मानव जीवन का हमारे आध्यात्मिक रोग है और हमें जब एक गुरु से लाभ नहीं होता तो हम तुरंत दूसरे गुरु के पास जाएंगे और जब तक हमारी संतुष्टि नहीं होगी तब तक हम गुरु बदलते रहेंगे। लेकिन अब हमको पूर्ण गुरु परमात्मा स्वरूप संत रामपाल जी महाराज मिल गए हैं और अब इस पूरे ब्रह्मांड में, इस आध्यात्मिक मार्ग को बताने वाले संत रामपाल जी महाराज के अलावा कोई भी गुरु नहीं है। और ये हमारा आखिरी गुरु हैं और पूर्ण गुरु हैं, इसमें कोई हमको भ्रमित नहीं कर सकता है। और हमारा अब दृढ़ विश्वास है कि परमात्मा हमको मोक्ष मार्ग मिल गया है और मोक्ष करवाएंगे।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के लिए क्या करना होगा?
सबसे पहले आप कई चैनल आजकल संत रामपाल जी महाराज की दया से खुले हैं और आप सत्संग देखें और सत्संग के नीचे जो है पट्टी आती है, इन पर नंबर दिए हुए हैं, इन नंबरों पे आप कांटेक्ट करें। आज संत रामपाल जी महाराज की दया से पूरे विश्व में नामदान खुले हैं। उन नंबरों पे जब आप कांटेक्ट करेंगे तो आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ पर आप नामदान स्थल बताया जाएगा और वहाँ नामदान स्थल पर जाकर आप नाम दीक्षा लीजिए और अपना मोक्ष कर आइए।
धन्यवाद सर।
सत साहिब।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी website www.jagatgururampalji.org। Sant Rampal ji Maharaj ji के शुभ आशीर्वाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी ज्यादा नाम दीक्षा केंद्र हैं, जिन पर संत रामपाल जी महाराज जी द्वारा ऑनलाइन निशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। अपने नजदीकी नाम दीक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें eight two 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 eight eight zero five four one.